देश का सवाल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। फणन्विस अमिश्या और जेपी नड़ा से मुलाकात कर रहे हैं दिल्ली में। माना जा रहा है कि इस मुलाकात में महराश में सरकार पर फाइनल फैस्टा लिया जा सकता है। ऐसी भी खबरे हैं कि फणन्विस और शिंदे के बीच सरकार बनाने का फॉर्मूला लगभखत है हो चुका है। जिसके तहट बीजेपी से 29 मंत्री और शिंदे कैम्ट से 8 कैबनेट और 5 राज मंत्री बनाए जाने की चर्चा बहुत तेज है। उदर गौाटी में क्या हो रहा है। गौाटी में एकनाज शिंदे ने कहा है कि वो शिफसेना और बाला साहिब के हिंदूत को आगे लेकर चलेंगे और जल्द ही मुंबई भी जाएंगे। इसी बीच उदर ठाकरे ने एक बार फिर बागी विधायकों को चिट्थी लिखकर भावुक अपील की है। क्या फननवीस और शिंदे की बीच सरकार बनाने का फॉर्मूला फाइनल हो गया है। इन सारे सवालों पर आज हम अपने महमारों से बात करेंगे। लेकिन आईए पहले आपको सुनवाते हैं इस सियासी संग्रान पर आज के बड़े बैया है। मेरे ख्याल से जो भी उनका प्रपोजल हो आज का जो अपील उद्व जी ने किया है। वो एक बड़े भाई के नाते किया है। उद्व जी को ये जिम्मेदारी बाला साब ने दिये। और एक बड़े भाई के नाते अगर आज उद्व जी एक अपील कर रहे हैं जो भी उनकी समस्या है। वो घर में होनी चाहिए तो अगर वो घर आए और अगर उद्व जी ने अपील किया है तो अगर वो आके एक बार उद्व जी से बात कर सके तो कुछ ना कुछ हल निकल सकता है। देमोक्रसी और रिष्टे यह सिर्व डाइलोग से ही हर करते हैं। डाइलोग बंध होना इससे कौन सा प्रश्ण है इस देश में या दुनिया में चुटा है बताइए तो डाइलोग इस अमस्ट। पच्ची मंगाल का भी मैंने नाम सुना है और पच्ची मंगाल के टीम से के 15 लगों का एडिका नोटिच जा रहा है। तो ठीका यह सरकार कोन बना रहा है बीजीपी बना रही है या सेंट्रल इन्वेश्टिकेश्ट इग्यो एजनसी बना रही है। इस बारे में बहुत करना प्रश्णेश्ट नकड़ा हो गया है। धरकन में भी चल रहा है। लेकिन कुछ भी करो हम डरने वाले दुख में है। चाहे मुझे यहां से गिरपता करके लेके जाएंगे। हाद दुसरे आस वात्तवंतरा सा लड़ा है। वाच की भूमिका में है, कल भी हमने स्पष्ट कर दिया। कि हमने इस परिस्तिती को पूरी तरह से ध्यान में रखते हुए। आने वागे दिनों में आवश्यक तब हमारी कोर टीम होगी। और कोर टीम में इस विशे पे चर्चा मन्थन करते हुए। फिर हम निरने करेंगे, अभी कोई परिस्तिती में वेट एंड वाच हम देख रहे हैं और परिस्तिती पे नजर लगाय हुए है। देश का सवाल में आज समझने कुशिश करेंगे कि क्या बीजेपी के लिए बड़ा मौका है। देवेन फननन्विस अगर मुंबई से दिल्ली आते हैं, अमिश्शा से मिलते हैं, महिश जेट मलानी साथ में रहते हैं, उसके बाद जेपी नड़ा के घर जाते हैं, मिटिंग स्टार्ट हो जाती हैं, तो क्या कवायक शुरू हो गई है, जो ये मौका था, उसमें जी हैं, बीजेपी की पक्ष रखने के लिए, त संजे दिवेदी जी हैं, श्येट सेनह से हमाई साथ हैं, संतोष प्रेटोणकर एंसिपी की तरफ से हमाँ साथ हैं, साथ सैंप श्याम रावत जी एंसिपी से हमसे जूडEO कुखेंगे, जो की फॉर्मर एह च्छेएं और वरिश्वकील है शुरुवात सबसे पहले शिवसेना के पास हम चलेंगे संजे दिवेदी जी के पास संजे जी अब तो बिल्कुल खुला खेल है जब दिवेन फणनवी साब आ गए दिल्ली अमिशा साब से मुलाकात हो गई साथ में महेश जेट मलानी भी है यानि कानूनी दाओं पेज क्या हो सकता है वो भी कोई साथ ने एक वरिश्वकील चल ले है और अब अध्यर्ष क्या पहुँच गए तो बहुत जादा दिन है नहीं अब तो बीजेपी फ्रेंट फुट पे जो कहता है संबिधान किसा दल बजल कानून बना आए तो आप जिसे आपे महराज रहे हैं जैसे अपन अमत्र प्रडेश में खरनाटक में में इस्टी पर दिलागे सरकार मना नी आ परोद सब्सक्राइब को तोड़ना है तो अगर मुलाकात हो रही है और अमिशा जी से बिल्कुल सही बात है जो कि ग्रीन सिगनल है लेकिन मैं एक चीज़ जरूर स्पस्ट करना चाहूंगा आपके चैनल के माध्यम से जहां तक बात है जो कि यह सरकार जब फाउंडेशन हुई थी जब इस सरकार की महागारी सरकार की इसका भविस उसी दिन तैय हो गया था जो आ लिए बिल्कुल दिखाता है जो कि एक विधायक कितने जनता का जन्परतमिदी होता है और बिल्कुल जनता में जो ऑसंतोस की भावना थी यह आज बिल्कुल उजागर हो गई है महारास्ट के अंदर में विधायक जब चुना जाता है तो जो वोट परता है वो सिंबल पर वोट परता है विधायक के नाम पर वोट नहीं परता है आप सिंबल लेकर आते हैं पार्टी से बी फॉर्म साइन करके उसके बाद वोट परता है बिल्कुल सही बात है बिल्कुल सही बात है जो कि संबल के उपर में वोट परता है लेकिन जो सरकार के अंदर में जो है उसक आपकी शिवसेरा की नीटी ठीक है उन बयान में क्या रहा है जो कि बंदूग से बंदूग तकड़ाएगा तल्वार से तल्वार तकड़ाएगा यह क्या दिखाता है यह जनता को आप इस बंदूग अंदे इस फूरी देश नियुक्ति एकितना ब्रवक्ता हुए जोडिये पुरी देश को जयान देने के अटिए कर दोद आटार को जाते हैंदो इस पर सब्लाशने काुआ से रहे आप जिब सब्सक्राइब करें आप तक देना कशाधे शां चाहिए आपका में दिवेदी जी दमकी क्यों दी जाना हुए नहीं कोई बात नहीं हमने अपनी किपीज भी कर दे अपनी कारवाई करना सुरू कर दिया हमारा कर इनके बास है यहां पर समस्य क्या है जब तक तू थर में जाटियां पहीं तोड़ेंगे मारिय मतप्राइब नहीं है यह तू थर में जाटी तोड़ेंगे अब सरकार ने कोड़ सकते हैं मैं इसली बार-बार करह रहा हमाएं सरकार सिर्कार करें तो आपको आपको सामने आपके अप्राइब क्यों गए अच्छा मिशाइजी यह तो एक सीधा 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 सवाल पूछा है वो कहने साथ सुप्रिंग कोड़ को गए जब विधायक आपके पासे संख्या आपके पासे आप गवर्ण के पास जाते हैं सब्सक्राइब करना चाहूंगा जो कि यह जो कह रहे हैं सुप्रीम कोड़ कोड़ हम नहीं गए एकनाथ सिंदे साहब गए और यह पार्टी का आप का अंदुरूनी मामला था इसलिए आप इस चीज को बिलकुल समझने की कोशिस करिए यह सुप्रीम कोड़ जाने वाले हम न चीज आपको बता देता हूं आप सब को रोकूंगा एक मैट बड़ी ख़बर आ रही है इस वक्ति बड़ी ख़बर आपको बता दे महराश्ट को लेकर बीजेपी एक्टिव बोट में आ चुकी है बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं उद्दाव और पवार की बातचीत ह हुई है सोनिया गानी ने भी उद्दो ठाकने से बातचीत करी इदर दिल्ली में भी हलचल बहुत तेज है अमिश्या से मिल चुके हैं फटनवेस अब जेपी नटा से मुलाकात हो रही ही महेज जेटमलानी साथ ने हमारे दो वरिस संबाधाता हमसे जुड़ा है मुंबई स ऐसे बशेड और दिल्ली से संजे सीथे संजे के रुक करते हैं संजे मुलाकात कहां तक हुई सरकार की बात कहां तक पहुंझी संजे देखें अब एभी देवेंद्रे फन्रोइस यहां से जेपी नड्डाग के यहां से बेटल करके निकले हैं लगबग आदे गंटे से जादा की मुलाकात हुई देवेंद्रे फन्रोइस देपी एक गंटे से ज्यादा अलगबग चर्चा हुई है इसी मुद्धे पर चर्चा हुई कि आकिर बाराज शुदाज सुभा में किस तरह के रंडिती अपनाएगी बीजेपी क्योंकि बीजेपी अभी कहा है अभी देवेंद्र फणनविस कहा पर है किस से मिले जा रहे हैं वापस वो ये बता रहे हैं कि इस समय उनकी मिटिंग हरी सालवे से होनी है क्योंकि कानूनी मुद्धों पर कुछ बात्चीत होनी है क्योंकि विदान सबा में जो भी कुछ होगा ट्रस्वोट के समय में लेकिन आखिरकार तो बाल आएगी कोर्ट में ही वहां क्या हल चले यूट्यूब के जरिये लोगों से बुजित किया तो उसके बाद उनमर बदा रोका था लेकिन जैसे देखे लगाता दिन धलता जा रहा है दिन निकलता जा रहा है वैसे विसे उचना के लिए मुस्यमत और खड़ी उती जा रही है उद्धो ठाकरे नहीं चाहते है किस दो ख़बर आपको बता रहे हैं उद्धो ठाकरे इस तीफा दे सकते हैं मुक्मंत्री पर से एक पास संजे आपके पास वापस आऊँगा संजे फॉर्मूला बताईए सरकार का क्या है शिंदे गुर्प को क्या मिलेगा मुक्मंत्री दिवेंदी होंगे सरकार का गठन कब होग संजे तो वहाँ ही से मांग उठेगी ट्रस्वोट की उद्धो ठाकरे सरकार को ट्रस्वोट साबित करने के लिए कहा जाएगा और विदान सवा में जो होगा जो ट्रस्वोट में होगा वही फिर नतीजा सामने होगा और फिलाल आज की तारिक में हम देखे तो आज उद्धो ठा तो तो ठाकरे की सरकार यानि की कभी भी गिर सकती है जिस दिन भी ट्रस्ट रोट होगा यहीं माना जा रहा है ठीक है और इसी आएंगे आपके पास एक पास सीथे अब शेक के पास चलेंगे अब शेक का यह जो घटना क्रम है अभी तक यह हो रहा था फ्लोर आफ दा हाउस च कि वह इसलिपा दे सकते हैं बिल्कुल देखिए यह तो साफ हो चुका है उन्दों को पता हो गया है कि उनके साथ विधायक नहीं है तो उन्हें पता है कि अब बात सामने बात बनने वाली रही है इसलिए उनका एक बहुत इमोसल आज एक बयान भी सामने इस्टेट्मेंट वाले नहीं है वह उन्होंने एक मन बना लिया है कि वह कांग्रेस इसलिए उद्धो ठाक लेगा इलाग सब्सक्राइब का कमेंट लें संजेद दिवेदी की पास चलेंगे उससे पहले हमाँ साथ केसी कौशिक जी भी है सीनियर एडुकेट है फॉर्मर एस जीव सीधे उनक जहां लगबक 40 विदायक बहाटी में वो कहां स्टेंड करता है कौशिक जी देखे देखे यह जो है ना इनका जो केस है वो बेसिकली पैरा 2-1 में आता है कि यह इन्होंने अपने एक और कंडेक्स से सुप्रिम कोड जो कहता है कि आपने कि जो वालेंटरिक वालेंटरिक ग कर सकते हैं एक प्रतक शुरूप से कर सकते हैं यह चारों कंडिशन में आप जो हैना अस्वेच्छा से आपकी मेंबर्शिप छोड़ना माना जाता है अब यह बात आती है कि उसमें उसमें पैरा 4 में एक जैंशन दिया है कि यदि आप उस एक जैंशन में आते हैं पैरा 4 य कि इसके लिए अगुरी किये हों और कि ने किसी दूसरी पार्टी में शामिल होते इसा कानूल कहता है। यह जो मर्जर वाला फॉर्मूला है कि साब किसी दूसरी पार्टी में मर्च कर सकते हैं और एक तरफ शिवसेरा खड़ी है जो कह रही कि साब आप फ्लोर आप दो हास आईए स्पीकर नहीं है पावर डिप्टी स्पीकर के पास है वो कहरी साब ये 15 विधायक है ये आयोग के करार दिये जाए तो दोनों में सामने कन्फरेंटेशन है एक तरफ विधायक कह रहे हैं मर्ज करना चाहते हैं एक तरफ ये कन्फरेंटेशन है कि साब आयोग थ्यार दीजे न कि शाव असली शिफसेना तो हम हैं, सिम्बल हमाई साथ, बाला साथ ठाकरे का नाम हमाई साथ, इन तीन विचलेशन में कानून क्या कहता है? देखे हमको यह समझना चाहिए, जहाता सिम्बल का सवाल है, सिम्बल के बारे में ना स्पीकर को अधिकार है, ना मानिय राजपाल को अधिकार है, ना चीफ मिरिस्टर को अधिकार है, वो जो अधिकार है वो चुनाव आयोग को है, यदि बागी विदायत चुनाव आयोग के सामने जाते हैं किसा असली सिवसेन हम हैं तो वो उनके उनकी पेटिशन पे दूसरे ग्रूप को नोटिस देंगे दौनों पार्टिस को सुनने के बाद चुनाव आयोग उस पर फैसला करेगी सिंबल सिंबल जो है वो उदाव ठाकरे के पास रहना चाहिए या इन बाइद के दायको जिनको एकनाज सिंदे रिप्रेजेंट करें इनके पास रहना चाहिए यह यह फ्लोर में डिसाइड नहीं हो सकता है अब तो इस्तीफा होना है और कैबिनेट की मीटिंगे बाद वो इस्तीफा दे सकते हैं श्यामराबजी अभी तक यह बात चलते नहीं है कैबिनेट के उसके पास होंगे अब तो यह सुत्रों से आपको खवत प्ली है और जहां तक अभी पुड़े देर पेड़े आपके के चतन में अपनी नेजा सुपिया सुरिच से बताया था कि अपको जी ने फिर एक बार सब्सक्राइकों से वार्टा करने के गुहार लगाई है और अपनी घर पे बुलाया है और अपने घर में आके बैट के सामने बात करें के तो अभी तक इस पर थीक है मना आप आश्वास है ठीक है मैं मान गया सरा आपकी बात हमाई साथ लोग यह कह रहे हैं ओधुनी को लेनी है और सारी मीटिंग शुरू हो गई है चार्टेट प्रेंट खड़ा है अगली लांडिंग मुंबई में क्यास लगाने की जो बात है वो बात दूसरी है मैं बात ये करता हूँ कि बाई बीजेपी ने या मनसे ने ये तो बोला नहीं प्रस्ता और रखा नहीं कि हम सरकार बनाएंगे दिल्ली मिले के लिए कोई आता है तो उनका हेड़ आफिस है वो पता नहीं किस कारण से आएग पतल है और आप कह रहे हैं कि साफ यूई मिलने आगा नहीं मानुद आप इस समय अगर देवें पानंगी सारे हैं महेश जेट मानी साथ में हैं हमिशा से मुलाकात हो रही है उसके लड़्डा साथ के हो रही है प्रेम कुबार जी आप बहुत सही कह रहे थी कि फ्रन्ट फूट पे खेल रही है बीजेपी बीजेपी अब तक चुप थी लार्क टपक रही थी चुपा रही थी अब अब जो है खुल करके सामने है लेकिन फिर भी अब तक मूव्स में वो सामने नहीं दीख रही है बीजेपी जाई सामने आईए ना आप क्यों बीजेओं सामने आईए आईए साम सरकार बना रहे है खुबत ही विजेदाय चुप के नाते यहां पर जिस तरह से महरास्ट में उधल उधल चल रही है उसी नाते अभी मिलना जुलना जो हो रहा है बिल्कुल आप उसी परपेच्छ में देखें लेकिन लड़्डू का ओडर दिया कि नहीं लेकिन पर दिया पर बेकुल साब बताईए तो बिकुल इदर गुमाई क्या फार्दा मारास बड़ा स्टेट है एक और आपको मिला है आप पताई लड़्डू का ओडर दिया कि नहीं दिया देखें मैं आज आप लड़्डू लाएगी निया परें कुमार जी कहने लड़्डू लड़्डू खिलाने वाली पार्टी रही है और निस्चित तोर पर हम पार्टी बिल्कुल जो है से लड़्डू खिलाएगी लेकि एक चीज़ में जिम्मेदार प्रक्स के नाते हरास्त के अंगर पहले मातम मनाने की पैयारी करिए एक बार NCP संतोज जी देखें मिठाई क अगर कोई सुपर पावर है तो पावार साबी है तो क्या माना जाए कि गेम खतम है क्योंकि हमाई संवालता तो कहने के मिटिंग उसके वाद इस्तीफा संतोज जी तो क्यों पावार साब करें तो तो अब तो बिल्कुल पिचर क्लियर हो रही है जो धुंदला पंथा जो पर्दा था वो धीरे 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 हट रहा है अब तो सरगार के खिलाडी रहे ना एक पाले में जाकर के अपने पाले में फिर से आ जाते है तो अभी भारती जल्दा पार्टी वैधानिक रूप से चुकिए अभी सुप्रिम कोड तक भी मामला पहुचा हुआ है और इसके बाद भी जाएगा ये पक्का मानिए ये कहानी यहां कतब नहीं होगी लेकिन आई ये है कि सब लोग आप और हम चर्चा करें पूरी तैयारी हो रही है वह घोश्टना जब तक नहीं होती उसको उस तरह से करके वह दल पदल कानून आ जाएंगे जिश्चित रुप से तैयारी है और उसके बाद अब खाली ठाकरे जी किस्तीपा दे या जितना जादा बेज जती करा लें श्रायत पवार यहीं चाहते हैं कि वह उद्दव ठाकरे और आदित ठाकरे का भविश चोपट होता है जब देजिए एक पर जवाब देरीजें जब एक पर देजिए एक पर जबड़ी शिवसेना क्या पावार साब को भी कोई स्वार्थ है कि शिवसेना नीचे चली जाएं एंसीपी उपड़ आजाएं कॉंग्रेस उनके साथ आजाएं संजे दिवेदी जी असने में देखिए चाहां बजार कर लिए और जो काम होना चाहिए वो नहीं हो रहा है तपर दिक्तर यही है कोई करदा मुखंते सीवा देदें कोई करदा सब्वादी गें केल लिए तो स देखिए यह यह लवाई जो है वो नंबर गेंगी है जिसके पास नंबर है वो संकार बनाएगा अब शाटाट इसमें इसमें सवाल और है आप से अधिक चोटा सवाल जो विधायक मनाने भी गया शिवसेना की तरफ से वह भी गोहाटी में रुख गये कुछ चेंज होता त संजे जी मेरा सवाल सुनिए जो भावू का पील आपने करी पावार साथ खड़े हुए सुप्रिया ताई बोल लही है सुनिया गांजी ने फोन किया कुछ एक्शन नहीं दिखा शिवसेना वहां से दस विदायक भाग के आ जाते बातों श्री के सामने हैं यह हम ठाकरे पर तो नहीं हो रहा है संजे जी हमारे समफानाता केरें क्याबने के बात स्कूफा है आप बिल्कुल ठोक कि कहिए नहीं होगा मैं उसको भी ब्रेकिंग चला हुगा लेंगे कैबनेट के बात चीथ होगी सब्सक्राइब नहीं होगा सरकार बशेगी सरकार चलेगी अगले तुनाओं पर चली सरकार आप कैसी बात कर रहे हैं संजय जी किस लम में जी रहे हैं संख्या है आपके पास सोला की जहां तक बात कर रहे हैं उसमें भी पता चला एक और जागर के अरे जो मनाने जाता है वहीं मिल जाता है आप एक चीस समझ लेचे आपको जो बस्तु स्थिती है वहां की वह आपको बिलकुल स्विकार करनी पड़ेगी जिस तरह से आप लोगों में खेल खेला है यह में भी ऑसंतोस है जंता में ऑसंतोस है यह बिलकुल साथ हो चुकी है इसलिए अब आप अपने आपका प्रेम कुबार जी यह जो विपक्स था हाला कि अभी तक साथ खड़ा है हम देख रहे हैं नसीपी कॉंग्रेस सब साथ में कड़े लेकिन इस राजनेतिक लड़ाई मे शिंदे ग्रूप और बीजेपी ग्रूप कहीं आगे लिख रहा है महाविकास अगारी से प्रेम कुमार जी अभी गारी कहां बढ़ी है आप कह रहे हैं कि आज इस्तीफा हो सकता है हम तो बहुत पहले से सुन रहे हैं उद्धव सरकार का इस्तीफा सूत्र अरे पूरा मीड देश की एक्सपोज हो गई उद्धव सरकार का इस्तीफा लेते लेते आज तक भी उस्तीफा हुआ आज भी मैं कह रहा हूं रहा हूं रहा जड़ी अब आपने एक सवाल उठाए दस सकेंड़े दीजे खुद एंसीपी ने का एंसीपी के दो प्रवक्ता माई साथ श्याम दुरावत जी और संतोज भी पावार साब ने रोका था इस्तीफा देने के लिए वन्ना उद्दो ठाकरे फेस्बुक लाइफ में इस्तीफा देना चाहते थे एक पर जवाब दिला दे इस पर जवाब मुझे संतोज जी आपको आवाज मिले ही मेरी वेलकुल साफ अवाज आ रही है जो तथ है कि उड्दो ठाकरे स्Newadary नह participated पावार साव ने रोका कि आप स्थीफा मत दिजहें हम लड़ाई लड़ेंगे उसके उन्हों डेंगे रenders क करी। कहां देख लेंगे बागियों को संतोज जी देखिए पवार साफ ने स्तिपा देने के लिए स्तिपा मतलब अभी जो ये पुरा घर पोड़के जो गवाटी पहे है उद्दव उद्दव जी साफ के पास जो अविश्वास इन लोगों ने दिखा के सीवसेने का एक गुड़ जो अभी गवाटी में जाके बैटा हुआ है ये काना का उनको जो आज अगर कोई मुक्यमंत्रे मुझे बोलिए ये सब घटा होने के बाद तुरन जो वर्षा भगला खाली करने वाला है महारास्ता में बोले ये देश में बोले ये पहला मुक्यमंत के लिए मुझे मेरे उपर कहा ना कहा नाराज की दिखा के यह लिए गए वहाटी में नहाराजगी वहाँ जाता रहे उन लोगी कि नहाराज के अगर सामने आती तो अलग बात आई हां का परिवार कोशिश कर रहा है कि विधायक वापस लोट आए लेकिन अब तक नहीं लो लॉजिकल बोल रहा हूं आप कह रहें कि उद्धाव ठाकरे ने भावुक अपील की है अभी उस अपील को अमल में आने का उसका असर पढ़ने का आप भावुक अपील उन्होंने की है उन्होंने अपील नहीं क्यों कि अगर इस्तिफाई दैने वाले है इसकी पावाले से गलत खबत प्लांट की जा रहे है अब पर फिर ये गलत प्लांट की जा रहे हैं आप ये जनता पार्टी की सरकार बनाने के लिए मीडिया अधीर है पहले दिन से अधीर है और अगला पिर समना नहीं पूरा होगा प्रश्टाचार की सीमा को पार करके आज देख लिजे इनके मत्री तो प्रश्टाचार को प्रश्टाचार की स्याम रावत जी कुछ करें श्याम जी तर महाराश की जंता देख रही है कि बार बार स्याम साब मेरा एक सवाल है आपसे सर एंसीप इंटैक्ट है कॉंग्रेस पार्टी पर सबसे ज़्यादा बादल थे लोग कहते थे कॉंग्रेस तूट जाएगी कोई नेता ऐसा नहीं है जो बचा पाए ऐसा नहीं हुआ आप एंसीपी में यह सवाल मुझे दिवेदी से तो एक तो आरूप लगेगा कि दो ठाकरे साब अपनी पार्टी को विधायकों को नहीं बचा पाए लेकिन एक कुश्चन मार्क पावार साब कि भी पॉलिटिक्स पर लगेगा कि वो सरकार नहीं बचा पाए रहते रहते हैं अब यह सरका बचे नेता है कि हम फिर एक बार आए फ्रेंड पर आएंगे और जनता हमें फिर चुनके डेगी इसके कोई दरा नहीं और जहां तक लास्ट कुमिंट तक हम इस जंडों लड़ते आएं जवाब देरिए करें जंता के बास जाएंगे ना क्या दिक्कत है आप देखिये उद्धों ठाकरे भी निकल गए है रैलीज कर रहे हैं उसके बाद आदिक ठाकरे भी रैलीज कर रहे हैं बड़ी क्लियर हैं मैं यह बोल रहा हूँ कि आज बीजेपी का कोई आदमी वाश्रूम जाता है तो महागाडी सरकार हिंग जाती है कि हमारे खिलाफ साजिश हो रही है और फिर से जाना है तो सारे कैबिनेट को इस्तिफ़ा देकर चुनाओं में जाएंगे कि सरकार बचाइए साहा आप सरकार दो दिन पहले जवाब ले लिए आपकी सब्सक्राइए आप वर्षा बंगला आप छोड़ रहे हैं सरकार कैसे बचेगी कभी धंकी दे रहे हैं कभी अनुए कर रहे हैं कभी द्विवे कर रहे हैं कभी इस्तिफा की बाते आ रहे हैं सरकार बचाएंगे या चुनाओं में जायेंगे यह बताइए आप यही नहीं डिसाइट कर पा रहे हैं आप के पास ऑप्ष्ण तो सरकार भी नहीं बचा पा रहे हैं ना पिछले दस दिनों से सारी कारवाई ठाप पड़ी है आप बोलना है हमारे पास निकल कर जो कानूनी दावपेच है एक बार फिर से समझने कोशिश करेंगे एक बार केसी कौशिक जी का फिर से रुप करेंगे आप लोग जो द्यान से सुनिएगा क्योंकि राजनी जो इस समय चल लई है वो सिर्फ संख्याबल पर नहीं चलेगी कानून उस पे कहीं न कहीं बैरिगेट है और वो बैरिगेट पार करना पड़ेगा उसको समझने के लिए कौशिक जी के पास चलेंगे कौशिक जी ये तो राजनीतिक बैस है सरकार रहेगी जाएगी विदाय कहा जाएंगे कहा आएंगे इसका निसकर्श क्या होगा क्या ये एक लंबी कोट की और एलेक्शन कमीशन की लडाई में मामला फस्ता हुआ दिख रहा है देखें ये मामला तो कल ही फस्ता था जब सरोच नियालने ने ये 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 कह दिया कि डिप्टी स्पीकर को जो समय साड़े पांच बजे तक था वो समय बारे जोलाई तक है तो हमको सब को सोच लेना चाहिए जब ये इंटर्वेनी पिरेड मिल गया तो इसमें इसमें प्रॉलम तो आएगी ये लडाई कभी खतम नहीं होगी ये लडाई दुबारा सुप्रीम कोट आएगी ये ऐसा मेरा मानना है चुकि यह जो यहां तर सिंबल का सवाल है सिंबल जाएगा चुनाव आयोग के पास चुनाव आयोग से जो पार्टी संतुस नहीं होगी वह फिर सुप्रीम कोट आएगी कोई ये मेरा एक चोटा सा सवाल है आपसे से दो चीजें क्योंकि किसी भी पार्टी का जो संविधान होता है वही मूलभूत अधार होता है एलेक्शन कमिशन करता है फुल बेंच जब बैठती है तो उसमें तीम मेरिट के क्लॉज क्या होते है देखे जहां तक आपने बहुत सही सही विशलेशन किया है कि जब चुनाव आयोग के सामने जब तत रखे जाते हैं खाली विधायक आपके किदर है इस पर फैसला नहीं होता है जो पौरिटिकल स्ट्रक्चर है पार्टी का पौरिटी जो बाइलोज है उसके साबसा है मैजोर्टी क्या कहती है नॉर्मली चुनाव यागो उस पर फैसला करते हैं आपको लेटली ध्यान होगा अभी जब क्याना मैं एस पी जगड़ा चला था साइकल के बात आई तो उस ता लेकिन जितना पता है उसके इसाब से कैडर बेस पार्टी है कैडर बेस पार्टी पर मैजोर्टी आज की डेट पे भी उद्व ठाकरे का लगता है यह जो बाकी विधायक है यह सिर्फ एमलेज हैं इनका अभी तक ऐसा नहीं लग रहा कि इनका बाकी युद्व पर भी इनको नहीं के ठीक है हम एक पर फिर से चलते हैं मिश्या जी देखें ये पार्टी के जो लड़ाई है वो कौशिक जी बहुत बेता समझाया किसाब एमिलेज हो सकते हैं लेकिन जो क्याडर है वो भी माने रखता है एक वैलू एडिशन करना चाहता था देखें बिधायक क्या है सरक्यार क्या है वो अलग है पार्टी का जब रजिस्टेशन होता है वो इलेक्शन कमीशन में होता है सबसे पहले जब फॉर्म भरा जाता है तो वहां रास्त्री अध्यक्ष कौन है उपाध्यक्ष कौन है ट्रेजरार के हैं ये सारे और कारकारणी में कौन-कौन से सब कुछ तो अब दिल्ली आ गया है और जब आमीश शाह जी से और नडडा साथ से मुलाकात हो गई है तो हम लोग काउंटाउन माल लें बहुत 24 यार तारीस गंटे जब देखें गंटों का बात तो वो तै करेगे क्योंकि जो वैसला होगा वो विधान सवाब में होगा और इसलिए या तो इस्तीफा होगा या वहाँ पर बहुत बात में आएगी रज़जी इंडरा गांधी के समय में जब भी उस तबहें से पार्टी तूटी थी आप सिक्स आप देखें तो ऐसा नहीं है पार्टी तूटते हैं और सिंबल का मामला तो बाद में चलता रहता है राक्षपती का चुराओं हो जाए दूसरे चुराओं हो जाए इसलिए फैसला विर्धायक यदि सदन में इसको गिरा देते हैं सरकार को उसके बाद तै हो जाएगा कि इसलिए विर्धायक इसके साथ रहते हैं और अलोग सर्फ फाइनल कांडाउन मान ले अब महराश्च का शुरू हो गया है मुझे तो लगता है कि बिल्कुल अगले दो-तीन दिनों में ही यह हो सकता है उसकी प्रभूया काश्च का शुरू हो गया जब दिल्ली आ गए मुलाकात हो गई तो मुझे लगता है जब यहां से वापस जाएंगे तो गवर्णर से टाइम लेंगे लेंगे और चिट्टी होगी उनके पास तरब पर हम थोडह सा भी देखेंगे इंदर जार करेंगे क्योंकि इस तरह कि अभी इस्थिती जहांतली मिलने-जुलने की बात है तो एक मैं आप को फिर से कहता हूं जो की मिलने-जुलने जो बात है वो जिम्हितार विपक्ष के नाते मिलना-जुलना वहाँ पर जो हो र करें किसाब जो उथल पुतल है जो राजनितिक समीकरा नहीं उसको समझने कि बीजेपी अभी कोशिश कर रही है मिश्या जी जो शिंदे ग्रूप उससे कोई बाचीत तो नहीं हुई ना आपकी किसाब क्या हो रहा है और कुछ नहीं है राजनितिक आज सिर्था है माराष में इसलिए विपक्स देख रहा है क्या हो रहा है संजेद इवेदी जी ओ प्रेम कुमार जी आपके पास आता हो जी डिया इस है क्या यह सिर्थ देखने वाली बीजेपी की की विपक्स के रूप में देख रही है या फिर सत्ता सामने देखिए ये पूरा मामला जो ऐसा नहीं है कि शिवसेना से सब रूट गए रूट जाते तो मुंबई में भी रोध होता दीरे दीरे आपने देखा सूरत में कुछ इकटा हुए कुछ गो आठी में गए, संक्या बढ़ती रही, बुलाए जाते रहे और उसके बाद अभी सुरक्षा में रखा गया है वहाँ पत्रकार तक मिल नहीं पाए सारे बिधायकों से आते थे लोबी में और उसके बाद में पत्रकार से अकेले में बात करते थे यानि पत्रकार उख भी एक्सेस नहीं था वो बिधाय किस हलात में है किस डर में है किस लोब में है किस लालच में है ये जब तक क्लियर नहीं होगा तब तक बात बनेगी नहीं और फ्लोर पर ये क्लियर हो सकता है और कहीं क्लियर नहीं हो सकता और अगर आप कहरें कि मिल लिए जेपी नड़ा से लिख विखेंगे जो कि वहां पर सरकार बन गई या सरकार बनाने के लिए हम रूची रख रहे हैं ऐसा कुछ नहीं है मैं अभी भी कह रहा हूं मैं अभी भी कह रहा हूं कि आप अपने विधायकों को जो असंतोस है जो भड़ा पड़ा है उसको आप बिल्कुल ने आप भावुक पर भावुक चिथिया लिख रहे हैं मैसेज दे रहे हैं आदमी बेज रहे हैं लेकिन वहां का विधायक रिस्पॉंड नहीं कर रहा है आपको क्यों नहीं बात कर रहा है उद्धर ठाकरे से संजेदी वेदी जी अगर बात पूरी करने से तो तो मैं बोलूँगा वंदा मैं साथ हो जाता हूं संजेजी पूरा एक मिनिट आपके पास है कोई पैनलिस्ट नहीं बोलेगा आप बताईए ना दिक्कत कहा है नहीं नहीं अगर मेरी वाद पूरी होने दे तो तो मैं बात करूँ बोलिए सर बोलिए सर कोई नहीं बोलेगा आप बोलिए संजेदी इतनी अप्वाव और रहा है यह बातों रहा हैं अब तक नतिजा नहीं निकला अभी तक नदीजा नहीं निकला कि यहां की लगवाना है भाजन्ता पाटी करें लगवा दी जाएगी वहां स्पीकर को मिलने नहीं आ रहा है ना बाद करने आ रहे हैं तो वह प्रकार कहां बनाना चाह रहा है बाद कि अब करें रहे हैं आप यहां बनाने के लिए जब अप फौन भी कर रहे हैं चिटी लिख रहे हैं आप भाबू का पील कर रहे हैं अरे आप ही पर चले जाएए ना गौहाती जाएगा वह ही रहा जाएगा कि पिजया पिए इस पी डिखता रही है तो राजनीती का सिरता है उसी को देख रहे हैं कि थे रहे हैं तो खुद पहला रहे है सर उप्ध सर्कार गिरे और यह का विज कर रहे इनकी तो मंसुभा होई यह लेकिन आज हमारे शीशना की विधायक जो अगर गये हैं वाटी में अगर हम को प्रेम से बुला रहे हैं लेकिन आप उसफल हो रहा है आप उसफल दस दिन से महाराष्ट के अंदर में सरकार और जंता कितना प्रभावित हो रही है आप लोगों ने जिस तरह से फाइलों के उपर में साइन किया आज तो वराजी पाल साब ने उस चीज को मंगाया भी है क्यों इतनी जल्दी थी जो सारे फाइल के उपर में आप बिल्कुल आपने लोगों क्या किया आपने 22 से 24 के बीच में आप लोगों ने फाइल के उपर में तो इसलिए यह समझना जंता चाह रही है यह जंता अप लोगों ने लोटिस तक नहीं दिया आप लोगों ने जिस तरह से सरकारी तंत्रों को दूपियों किया वहां पर वाजा करके वक्त की थोड़ी कमी है देश का सवाल में आप सभाएं आप सबका बहुत शुक्रिया मुंबाई गोहाटी और दिल्ली तक जितना गट्ला कामता हमने समझने कोशिश करी सभी पार्टियों के लोग हमाए साथ थे कानून के जानकार भी थे क्या है सरकार बनेगी सरकार बच सब्सक्राइक अभी भी देश का सवाल में आज के लिए तई आगे देश का सवाल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है माराश में सियासत की लड़ाई मुंबाई सूरत गोहाटी से होते होते अब दिल्ली पहुच गई है नंबर गेब में पिछर चुके उद्द्व ठाक सब्सक्राइब माराश में सरकार पर फाइनल फैसला लिया जा सकता है ऐसी भी खबरे हैं कि फड़नविस और शिंदे के बीच सरकार बनाने का फॉर्मूला लगभक्त है हो चुका है जिसके तहत बीजेपी से 29 मंत्री और शिंदे कैंप से 8 कैबनेट और 5 राज मंत्री बना और बाला साहिब के हिंदूत को आगे लिकर चलेंगे और जल्द ही मुंबई भी जाएंगे इसी बीच उद्धो ठाकर ने एक बार फिर बागी विधायकों को चिट्थी लिखकर भावुक अपील की है उद्धो ने बागी विधायकों से कहा है कि वो अभी शिफसेना में ही उद्धो ने विधायकों से मदभेद भूल कर सुलाय करने का एक नियोता भी दिया है आज देश का सवाल क्या है देश का सवाल है क्या महराश में उद्धो सरकार की उल्टी गिंती शुरू हो चुकी है उद्धो सरकार को अब अविश्वास प्रस्ताओं की अगनी करेंगे लेकिन आईए पहले आपको सुनवाते हैं इस सियासी संग्रान पर आज के बड़े बैर अज़ जाना रहे हैं जांकान का तक कम ये सार आप राज्या पाइगत वहारा रहा ये नहीं हमारा अज़के जरमने कर साथ हैं मेरे ख्याल से जो भी उनका प्रपोजल हो आज का जो अपील उद्धव जी ने किया है वो एक बड़े भाई के नाते किया है उद्धव जी को ये जिम्मेदारी बाला साब ने दिये और एक बड़े भाई के नाते अगर आज उद्धव जी एक अपील कर रहे है जो भी उनकी स तो अगर वो घर आए और अगर उद्व जी ने अपील किया है तो अगर वो आके एक बार उद्व जी से बात कर सके तो कुछ नहीं निकल सकता है बड़ देमोक्रसी और रिष्टे यह सिर्व डायलॉग से ही अर्डायलॉग बंध होना इससे कौन सा प्रश्ण इस देश में य है और पच्ची मंगाल के टीम से के पंद्रा लगों का एडिका नोटिस जा रहा है मैं अभी पड़ रहा था तो ठीका यह सरकार कोन बना रहा है बीजीपी बना रही है या सेंट्रल इन्विश्टिकेश्ट इंग्यो एजनसी बना रही है उस बारे में बहुत बना प्रश् प्रश्टिती को पूरी तरह से ध्यान में रखते हुए आने वागे दिनों में आवश्यक तब हमारी कोर्टीम होगी और कोर्टीम में इस विशे पे चर्चा मंथन करते हुए फिर हम निरने करेंगे अभी कोई परिस्तिती में वेट एन वाच हम देख रहे हैं और परिस्त में कुशिश करेंगे कि क्या बीजेपी के लिए बड़ा मौका है देवेन फंदन्विस अगर मुंबई से दिल्ली आते हैं अमिश्या से मिलते हैं महिश जेटमलानी साथ में रहते हैं उसके बाद जेपी नट्डा के घर जाते हैं मिटिंग स्टार्ट हो जाती तो क्या कव वायक शुरू हो गई है जो यह मौका था उसमें बीजेपी आगे बढ़ गई है अब तक शांती शिंदे गुरूप क्या कहेगा वहां के जो विधायक हैं यह भी ख़वर आ रही है कि कुछ लोग कहरें हम मर्ज नहीं करेंगे उसका फॉर्मुला क्या होगा क्या क्या करेग कि हमारे साथ एक हैं मिश्रा जी भी है पोलिटिकल एनालिस्ट हमारे साथ है प्रेम कुमार जी हमारे साथ इस टूडियों में मौती साथ अलोग मेरता सरम से जुड़ेंगे और साथ हमारे साथ केस सी कोशिक जी भी वाँगे जो की फॉर्मर एज्य यह और वरिश वकील है शुरुवात सबसे पहले शिवसेना के पास हम चलेंगे संजे दिवेदी जी के पास संजे जी अब तो बिल्कुल खुला खेल है जब दिवेन फणनवी साब आ गए दिली अमिशा साब से मुलाखात हो गई साथ में महेश जेट मलानी भी है यानि कानूनी दाओं पेज क्या हो सकता है वो भी कोई साथ ने एक वरिश्वकिल चल ले है और अब अध्यक्ष क्या पहुँच गए तो बहुत जादा दिन है नहीं अब तो बीजेपी फ्रेंट फुट पे क्यों है यह संविधान जो कहता है संविधान किसा से दल बदल कानून बना है जैसे महराज है जैसे महत्य प्रदेश में खनाटैक में लेकर नरник कानून का लिवेसे के सब्सक्राइब करना चाहूंगा आपके चैनल के माध्यम से जहां तक बात है जो कि ये सरकार जब फाउंडेशन हुई थी जब इस सरकार की महागारी सरकार की इसका भविस उसी दिन तय हो गया था जो आज जो परिस्थिती ये महारास्ट के अंदर में है इतनी उथल पुथल और इतनी जो उठापटक हो रही है ये स्थिती सपस्ट हो चुकी थी हाँ जहां तक बात है बताईए इतने बरेश से विधायक की जो एक संख्या है इतना औसंतोस ये बिल्कुल दिखाता है जो कि एक विधायक कितने जनता का जन परतमीदी होता है और बिल्कुल जनता में जो औसंतोस की भावना थी ये आज बिल्कुल उजागर हो गई है महा लेकर आते हैं पार्टी से, बीफार्म साइंग करके, उसके बाद वोट परता है। प्रवक्ताव नहीं है तक रहे हैं जो कि बंदूख से बंदूख टकड़ाएगा तलवार से कलवाट टकड़ाएगा यह क्या दिखाता है यह जनता को आप क्या सब्सक्राइब इतना बढ़ा प्रवक्ता हो उन तो इसपर नहीं नहीं यह जब माण कर दो आप देना चाहते हैं न का आप थासे सनके करें आप दो नहीं सुष्ण मैं आप अ दमकी क्यों दी जाना है नहीं है कोई बात नहीं हमने अपनी किपी स्पीकर से अपनी कारवाई करना शुरू कर दिया हमारे कि अगर इनके बस है यहां पर समस्ते क्या है इसके बार और वार कर रहा है हमार को समस्ते के पूरे पढें पर सुपीर पूरे अपके आद में तो आपको आके सब्सक्राइब करना चाहूंगा जो कि यह जो कह रहे हैं सुप्रीम कोट हम नहीं गए एक नाथ सिंदे सहाब गए और ये पार्टी का आप का अंदुरूनी मामला था इसलिए आप इस चीज को बिलकुल समझने की कोशिश करें ये सुप्रीम कोट जाने वाले हम नहीं थे एक नाथ सिंदे सहाब थे आप भार भार घुल को धंकी दे रहे हैं देखिए देश में आजकता कि तुश्किति आपको नहीं अक्टिव मोट में आ चुकी है बड़ी कबर आपको बता रहे हैं उद्दाव और पवार की बात्चीत हुई है क्यापनेट मिटिंग से पहले बात्चीत हुई है सोनिया गांदी ने भी उद्दो ठाकने से बात्चीत करी इदर दिल्ली में भी हलचल बहुत तेज है अमिश से मिल चुके हैं फणनवेस अब जेपी नटा से मुलाकात हो रही है महेज जेटमलानी साथ ने हमारे दो वरिस संवाधातां से जुड़ा है मुंबई से अब शेट और दिल्ली से संजे सीधे संजे करूप करते हैं संजे मुलाकात कहां तक हुई सरकार की बात कहां तक इसके पहले देवेंद्र फणनुस न दिल्ली आ करके केंद्री ग्रामंतरी अमीशा से मिटिंग की थी अमीशा और देवेंद्र फणनुस के बीच लगबग एक गंटे से ज्यादा लगबग चर्चा हुई है इसी मुद्धे पर चर्चा हुई कि आकिर बाराश पिदाज देवेंद्र फणनुस कुछ चार्टर प्लेन से आए और यहां से जेपी नड्डा के गर से निकल के मिलके निकल के गवर अमारे अमारे जो सुत्र बता रहे हैं वो यह बता रहे हैं कि इस समय उनकी मिटिंग हरी सालवे से होनी है क्योंकि कानूनी मुद्धों पर कुछ बा घटना क्रम है यह जो घटना क्रम यहां चला है एक घटना क्रम गुहाटी में भी है और मुंबई में भी क्योंकि सरकार तो मुंबई में बनी है पावार साब की फोन पर बात चीत हुई है सुप्या सूले ने काया है हम तो साथ खड़े हुए सोनिया गानी ने कैपनेट होने जा रही है मन्का में और उस सब्सक्राइब के बाद बड़ा पैसा ले सकते हैं पैसना यह होगा कि हो सकता है वो इस्तिपा दे सकते हैं जो सुत नमारे बता रहे हैं यानि आज की महाराश की कैपनेट होगी क्योंकि अब उद्व निकलता जा रहा है और इसलिए वह इ अब पास आउंगा संजेब फॉर्मुला बताई यह सरकार का क्या है शिंदेग्रूप को क्या मिलेगा मुख्मंत्री दिवेंधी होंगे सरकार का गठंग कब होगा संजेब तो वहाँ ही से मांग उठेगी ट्रस्टोट की उद्व ठाकरे सरकार को ट्रस्टोट साबित करने के लिए कहा जाएगा और विदान सवा में जो होगा जो ट्रस्टोट में होगा वही फिर नतीजा सामने होगा और फिलाल आज की तारिक में हम देखे तो आज उद्धो ठाकरे सरकार के पास नंबर नहीं है जमिन खिसक चुकी पूरी तरह से उद्धो ठाकरे की सरकार यानि की कभी भी गिर सकती है जिस दिन भी ट्रस्ट रोट होगा यही माना जा रहा है अब शेक के पास चलेंगे अब शेक का यह जो घटना क्रम है अभी तक यह हो रहा था फ्लोर आफ दा हाउस चलेंगे समझेंगे बार बार संजर आउत कह रहे थे आईए ना शक्ति प्रडिक्शन करिए लेकिन आप कह रहे हैं कि स्टीफा दे देंगे तो क्या आज उद्व ठाकरे स्वयम हार मान लेंगे कि साब आप कुछ नहीं हो सकता इस बिल्कुल देखिए यह तो पाफ हो चुका है उन्दों को पता आ रहा है पता हो गया है कि उनके साथ विजायक नहीं है पता है कि अब बात सामने वाली नहीं है इसलिए उनका एक बहुत इमोसल आज एक बयान भी सामने इस्टेट्मेंट सामने आया वागी विजाकों के लिए कि आप आईए और यहां पर हमांके सामने बात करते हैं लेकिन वह तस्ते मस होने वाले नहीं है संजेद दिवेदी की पास चलेंगे उससे पहले हमाँ साथ केसी कौशिक जी भी है सीनियर एडूकेट है फॉर्मर एस जीव सीधे उनके पास चलते हैं कौशिक जी यह जो घटना करम चला एक तरफ तो राजनीच चल लई है एक तरफ फ्लोर आफ दा हाउस है एक तरफ कोट है जो मर्जर है एंटी डिफेक्शन कानून है महराष्ट वाले केस में खास तौर से शिफसेना वाले केस में जहां लगबग 40 विदायक बहाटी में वो कहां स्टेंड करता है कौशिक जी देखे देखे यह जो है ना इनका जो केस है वो बेसिकली पैरा टू ए टू वा टू वान में आता है कि यह इन्होंने अपने एट और कंडेक्श से सुप्रीम कोट जो कहता है कि आपने कि जो वॉलेंटरी वॉलेंटरी केस है स्विच्छा से आप अपनी मेंबर्शिप सकते हैं यह चारों केनीस में आप जो है ना अश्विच्छा से आपकी मेंबर्शिप छोड़ना मैंना जाता है अब य proteg आती है कि उसमें पैरा प्पोर में गैंशन दिया है कि यदि आप से उसमें गजाने हैं पैरा फोर में शामिल होते हैं तो उन पे पैरा टू अपलाई नहीं होता है आज की डेट में ये जो बागी MLA है इन पे पैरा टू अपलाई होता है ये ये नहीं कह सकते हैं कि हम पैरा टू से बाहर हैं ऐसा ये कानून कहता है मैं नहीं कहता है सर एक चीज़ और आप से speaker के पास है वो कहरी साब ये 15 विधायक है ये आयोग के करार दिये जाएं तो दोनों में सामने confrontation है एक तरफ विधायक कहरे है हम merge करना चाहते हैं एक तरफ ये confrontation है कि साब आयोग थ्यार दीजे नंबर डाउन हो और तीसरा एक और विकल्पसर जो सामने आ गया है वह ये भी आ गया है कि साब अगर फ्लोर आफ दा हाउस आप जाते हैं तो बीजेपी भी कानून क्या कहता है देखे हम को समझना चाहिए जहाता सिंबल का सवाल है सिंबल को सिंबल के बारे में ना पीकर को अधिकार है ना मानिय राजपाल को अधिकार है ना चीफ मिरिस्टर को अधिकार है वो जो अधिकार है वो चुनाव आयोग को है यदि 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 बागी विदायक चुनाव आयोग के सामने जाते हैं कि साम असली सिवसेन हम हैं तो वो उनके उनकी पैटिशन पर दूसरे ग्रूप को नोटिस देंगे दौनों पार्टी को सुनने के बाद चुनाव आयोग उस पर फैसला करेगी सिंबल सिंबल जो है वो उदाव ठाकरे के पास रहना चाहिए या इन बाइद के उदायक को जिनको एकनाश सिंदे रिप्रेसेंट करें इनके पास रहना च साफ कह रहे है कि साथ अब तो स्तीफा होना है और कैबिनेट की मीटिंगे बाद वो स्तीफा दे सकते हैं श्याम रावजी अभी तक ये बात चलते नहीं है कैबिनेट के उसके पास होंगे अब तो ये सुत्रों से आपको ख़वत बिली है और जहां तक अभी पुड़े दिल पहले आपके चानल में अपनी नेजा सुपिया सुरिच से बताया था मैं जटमानी साभ है कानून बता देंगे दिवेन साहब हैं लोग यही कह रहे हैं ओध उनी को लेनी है और सारी मिटिंग शुरू हो गई है चार्टेट प्रेंट खड़ा है अगली लांडिंग मुंबई में क्यास लगाने की जो बात है वो बात दूसरी है मैं बात ये करता हूँ कि बाई बीजेपी ने या मनसे ने ये तो बोला नहीं प्रस्ताव रखा नहीं कि हम सरकार बनाएंगे दिल्ली मिले के लिए कोई आता है तो उनका हेड़ आफिस है वो पता नहीं किस कारण से आए भी न नहीं माना जाएगा ये आप कियास लगाएए कि वो इसके लेए नहीं यह बात इस समय नहीं मानी зовका पार्लेमेंट चलना होता तो माल लेटा बीजेपी कारिकारनी चलने होती तो माल लेगा चैस्टा पतल है और आप कहार कि यूई बिल्कूल नहीं मानुगा प्रेम कुभार जी नहीं मनुगा, प्रेम कुभार जी इस समय अगर देवें पाननविस आ रहे हैं, महेश जेट पनावी साथ नहीं है, अमिश्या से मुलाकात हो रही है, उसके नड़ा साथ के हो रही है, अब क्या बचाए? प्रेम कुभार जी आप उफिशियल डिकलेरेशन बता दीजे, प्रेम कुभार जी आप बहुत सही कह रहे हैं, बीजेपी अब तक चुप थी, लार टपक रही थी, छुपा रही थी, अब जो है, खुल करके सामने है, लेकिन फिर भी अब तक मूव्स में वो सामने नहीं दीख रही है, बीजेपी, विशाई सामने आईए ना, आप क्यों बीजेओ, विशाई सामने आईए, कहीं साम सरकार बना रहे है, प्रेम कुभार जी बिदाये कूद है, साथ में होता है मारास्ट में, भीजेद जी बता है, इसलार फिर भी आप की कुवाया उड़? विशाई सामने नहीं होगे है, बीजेओ, छिए पार्टी बताईग क्यों बादेखो लाख कर रहे है, लिजेख अब दो खिलाने वालीपार्टी रही है, और निश्चित तोर पर हम पार्टी बिल्कुल जो है सो गर्डू खिलाएंगे। लेकिन एक चीज़ पर चरूर कहूंगा, जो एक जिम्मेदार पिपक्स के माते हारास्त के अंदर पहले मातम मनारे की बैयारी करिए। अब तो बिल्कुल पिच्चर क्लियर हो रही है, जो धुनला पन था, जो पर्दा था, वो धीरे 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 हट रहा है। हलागी मिश्रा जी नहीं मानना है, उकेरे साथ ऐसे ही मिलने आ गए, मैं नहीं मानता, आप रात बर बहस करिए, मैं नहीं मानूंगा। आप वटोत्या कहें, आप इंदोर कहें, वहाटी से विदाय कहें, अब क्या बचा, अब तो सर्दार में रहे हैं। आलोक सर, आलोक सर, आलोक सर, रजजद जी, देखिए, ये हम लोग कितने खेल देख चुके हैं, और पहले भी हमने अपने कायरकवों में जिक्र किया है, शरत पमार जी जैसे कबड़्डी के खिलारी रहे न, एक पाले में जाकर के अपने पाले में फिर से आ जाते हैं, तो लोग आप और हम चर्चा करें, पूरी तयारी हो रही है, वो घोषणा जब तक नहीं होती, उसको उस तरह से करके वो दलबदल कानून आजाएंगे, जिश्चित रूप से तयारी है, और उसके बाद अब खाली ठाकरे जी की स्तीपा दे या जितना ज्यादा बेज जती करा लें, श्रायद पवार यहीं चाहते हैं, कि वो उद्दाव ठाकरे और आदित ठाकरे का भविशी चोपट होता है, संजे दिवेदी जी एक पर जवाब देरीजे, संजे दिवेदी, शिवसेना, क्या पवार साब का भी कोई नहीं स्वार्थ है, कि शिवसेना नीचे चली ज अब दो स्वार्थ है, कोई करा मुखंते शीवा देदें, कोई करा सलमवाजी गेम खेल लें, सलमवाजी गेम खेल लें, सलमसराय सरकार गयों बनातें, अपना हैं, बुले के बैठ जातें, तो जो आपाँ खैल नहीं है, लेकिन भी कह दूँ आपसे, ये लवाई लवाई जो है वह नंबर गेम जी है जिसके पास नंबर है वो संकार बनाएगा और शाट आट इसमें इसमें संजे जी मेरा एक सवाल और आपसे अपसे संजे जी एक छोटा सवाल जो विधायक मनाने भी कहते शिवसेना की तरफ से वह भी गोहटी में रुख गए कुछ चेंज होता त संजे जी मेरा सवाल सुनिए जो भावू का पील आपने करी पावार साथ खड़े हुए सुप्या ताई बोल नहीं है सुनिया गांजी ने फोन किया कुछ एक्शन नहीं दिखा शिवसेना वहां से दस विदायक भाग के आ जाते बातों श्री के सामने हैं यहां थाकरे परि लाना जानते हैं फिर कोई फाइदा नहीं होगा ना संजे जी हमारे संबादाता कहें कैबनेट के बाद इस्तीफा है आप बिल्कुल ठोक के कहिए नहीं होगा मैं उसकोई ब्रेकिंग चला हुगा लें कैबनेट के बाद चीत होगी इस स्थिपद नहीं होगा सरकार बसेगी सरकार चलेगी अगले तुना पर चली सरकार आप कैसी बात कर रहे हैं संजे जी किस बाद में जी रहे हैं संख्या है आपके पास सोला की जहां तक बात कर रहे हैं उसमें भी पता चला एक और जागर के अरे जो मनाने जाता है वो वहीं मिल जाता है आप एक चीज़ समझ बेचे आपको जो बस्तु स्थिती है वहां की वो आपको बिलकुल स्विकार कर दी पड़ेगी जिस तरह से आप लोगों में खेल खेला है यह बिधायकों में भी ओसंतोस है जनता में ओसंतोस है यह बिलकुल साफ हो चुकी है इसलिए अब आप अपने आपका प्रेम कुबार जी यह जो विपक्ष था हाला कि अभी तक साफ खड़ा है हम देख रहें नसीपी कॉंग्रेस सब साफ में कड़े लेकिन इस राजनेतिक लडाई में शिंदे ग्रूप और बीजेपी ग्रूप कहीं आगे लिख रहा है महाविकास अगारी से प्रेम कुबार आज तक भी उस्तिपा हुआ आज भी मैं कह रहा हूं रहा हूं रजड़ी बाज़ी कल पाते हैं अब आपने एक सवाल उठाए दस सकेंड दे दीजे खुद एंसीपी ने का एंसीपी के दो प्रवक्तावाई साथ श्याम रावत जी और संतोज भी पावार साब ने रोका थ स्तीफा देने के लिए वन्ना उद्दो ठाकरे फेस्बुक लाइफ में स्तीफा देना चाहते थे एक में पर जवाब दिला दे इस पर जवाब मुझे संतोज जी आपको आवाज मिले ही मेरी आवाज आ रहे है मेरा आवाज आ रहे है यह बहलकुल साफ आवाज आरी बुलंद आवाज आरी है यह जो तत है क्यों दो ठाकरे स्तीफा देना चाहते थे पवार साब ने रोका कि आप स्तीफा मत दीजे हम लड़ाई लडएंगे उसके आदुनोंने प्रेस क excitरेंस करी कहा आद देख लेंगे बागियों को संतोज जी दिखिए पवार साफ ने स्तिपा देने के लिए स्तिपा मतलब अभी जो ये पुरा घर पोड़ के जो गवाटी पहे है उद्दव उद्दव जी साफ के पास जो और विश्वास इन लोगों ने दिखा के सीवसेने का एक गुड़ जो अभी गवाटी में जाके बैटा रहा है ये काना का उनको जो आज अगर कोई मुक्यों मंतरी मुझे बोलिए ये सब घटना होने के बाद तुरन जो वर्शा भगला खाली करने वाला है महारास्ता में बोले ये देश में बोले ये पहला मुक्यों मंतरी रहेगा उनको कुछ सत्था के लालिज में ये सब बूलों निबा वर्शा महला खाली नहीं किया और उस टाइम जो उनके उपर विती थी उससे उनको लगा था कि वहाँ नहीं ये इसमें अगर महारास्त में रहिके अगर सामने आती तो तो अलग बात आई कोशिश है उद्व ठाकरे उनका परिवार कोशिश कर रहा है कि विधायक वापस लोट आए लेकिन अब तक नहीं लोटे ठीक है अब एक बाद फिर से चलेंगे हाँ प्रेम कुभार जी अपती बात को में करें अभी उस अपील को अमल में आने का उसका असर पढ़ने का अब करें कि अब पर प्रेम करने की जो नौबत आई है अरे एक बार फिर ये गलत प्लांट की जा रहे हैं जानता पार्टी की सरकार बनाने के लिए मीडिया अधीर है पहले दिन से अधीर है और अगब फिर सकन नहीं पूरा होगा करके आज देख लिए कर रहे हैं दो दिन पहले तक तो बोल रहे हैं कि महारास में आज आके दिखाई यह सरकार थी और अब भावु कपील कर रहे हैं ब्रस्टाचार की सीमा को पार करके आज देख लिजे इनके मंद्री जो पींग बोल रहे हैं जिसकी सरकार थेस्ट हैं वो सरकार बचा ले यह लोग तंत्र है सरकार बनाने के पहले सरकार बचा ले वह जादर देख लिए कि बार बार बीजेपी ने महारास में सेल लाय कांशिया है स्याम साब मेरा एक सवाल है आपसे सर एंसीपी इंटैक्ट है कॉंग्रेस पार्टी पर सबसे ज़ादा बादल थे लोग कहते थे कॉंग्रेस तूट जाएगी कोई नेता ऐसा नहीं है जो बचा पाए ऐसा नहीं हुआ अब नसीपी में मैं यह सवाल मुझे दिवेदी इससे पूछना चाहिए लेकिन मैं चाहता हूँ कि क्रॉस कॉशिनिंग आपसे भी हो क्योंकि आप अलाइज पार्टन है पावार साब इस सरकार को चला रहे हैं इसमें कहने में कोई हर्स नहीं होगा उद्धो ठाकरे बले ही मुखमंत्री है लेकिन सुपर पावर पावार साब है इसको कहने मुझे कोई हर्स नहीं है लेकिन अगर आज सरकार गिरती है अगर इस सरकार जाती है तो एक तो आरूप लगेगा कि उद्धो ठाकरे साब अपनी पार्टी को विधायकों को नहीं बचा पाए लेकिन एक कुशन मार्क पावार साब की भी पॉलिटिक्स पर लगेगा कि वो सरकार नहीं बचा पाए रहते रहते अब यह सरकार बचे ना बचे लेकिन जंता जानती है कि आज भी आज की जंता को चाहती है जहां तक पावाज सब का सवाल है और यह मुझे पूरा विश्वास है कि हम फिर एक बार आए फ्रेंड पे आएंगे और जंता हमें फिर चुनके देगी इसके कोई दवरा नी और जहां तक लास्ट कुमेंट तक हम इस जंगों लड़ते आएंगे और दर्शे रहेंगे जवाब देरिए करें जंता के बास जाएंगे ला क्या दिक्कत है आप देखें उद्दो ठाकरे भी निकल गए हैं रैलीज कर रहे हैं उसके बाद आदिक ठाकरे भी रैलीज कर रहे हैं मैं यह बोल रहा हूँ कि आज बीजेपी का कोई आदमी वाश्रूम जाता है तो महागाडी सरकार हिन जाती है कि हमारे खिलाफ साजिश हो रही है और फिर से जाना है तो सारे कैबिनेट को इस्तिफ़ा देकर चुनाओं में जाएंगे कि सरकार बचाईए साहा आप सरका ही आपकी सचाही साही आपकी साहमने है आप वर्शह बग्ला आज चोड़ रहे हैं कभी धंकी दे रहे हैं कभी अंजे理 कर रहे हैं कभी बाते हैं सब्सक्राइब में चैनल सब्सक्रपिनेis क्लिसे क्यां क्रेंगे उस्श्बार करेंगे सरकार्पार बचाएंगेbonail पनाएं कानूनी दावपेच है एक बार फिर से समझने कोशिश करेंगे मुझे लगता है राजगीतिक बहुत देर चलिए एक के बार केसी कोशिक जी का फिर से रुख करेंगे आप लोग द्यान से सुनिएगा चुकि राजनी जो इस समय चल लई है वो सिर्फ संख्या बल पर नहीं चलेगी कानून उस पे कही न कहीं बैरिगेट है और वो बैरिगेट पार करना पड़ेगा उसको समझने के लिए कौशिक जी के पास चलेंगे कौशिक जी ये तो राजनीतिक बहस है सरकार रहेगी जाएगी विदाय कहा जाएंगे कहां आएंगे इसका निस्कर्स क्या होगा? क्या ये एक लंबी कोर्ट की और एलेक्शन कमीशन की लडाई में मामला फसता हुआ दिख रहा है? देखें ये मामला तो कल ही फस गया था जब सरवोच नियालने ने ये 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 कह दिया कि डिप्टी स्पीकर को जो समय साड़े पांच बजे थक था वो समय बारे जोलाई तक है तो हमको सब को सोच लेना चाहिए जब ये इंटर्वेनि पिरेड मिल गया तो इसमें इसमें प्र चुनाव आयोग के पास चुनाव आयोग से जो पार्टी संतुस नहीं होगी वो फिर सुप्रिम कोर्ट आएगी कोई ये मेरा एक चोटा सा सवाल है आपसे से दो चीजें क्योंकि किसी भी पार्टी का जो समविधान होता है वही मूलभूत अधार होता है एलेक्शन कमिशन करता है फुल बैंक जब बैठती है तो उसमें तीम मेरिट के क्लॉस क्या होते है देखे जहां तक आपने बहुत सही सही विशलेशन किया है कि जब चुनाव आयोग के सामने जब तत रखे जाते हैं खाली विधायक आपके कि दहने इस पर फैसला नहीं होता है जो प्रिटि चला था तो उस ताइम साइकल के बाद आई तो उस ताइम फैसला अखलेश यादर के पक्ष में दिया था चुनाई हो अपने तो हमें समझना चाहिए कि और आल है धी हम देखें तो और आल जो है जो सिवसेना का जो बाइलोज में हमारे सामने सारे सामसार पूरे उपस्त नहीं है लेकिन जितना पता है उसके हिसाब से केडर बेस पार्टी है केडर बेस पार्टी पर मैजोर्टी आज की डेर पर भी उदाव ठाकरे का लगता है यह जो यह जो बाकी लोग बाकी जो बाकी विधायक है यह यह सिर्व एमलेज है इनका अभी तक ऐसा नहीं लग रह कि इनका बागी कैडर पर भी कंट्रोल है यदि ऐसी स्थिती रहती है तो चांसी इसके ज़्यादा है कि चुनाव आयोग जो है वो सिंबल उदाव ठाकरे के फेवर में ही दे वो इनको नहीं दे ठीक है, हम एक बाव फिर से चलते हैं देखें ये पार्टी के जो लड़ाई है वो कौशिक जिन बहुत बेता समझाया किसाब MLS हो सकते हैं लेकिन जो कैडर है वो भी माने रखता है मैं एक वैलू एडिशन करना चाहता था देखें बिधायक क्या है सरक्यार क्या है वो अलग है पार्टी का जब रजिस्टेशन होता है वो इपार्टे होता है और कार्टे कारणी में कौन कौन से लोग है यह वोँए लिख करके दिया जाता है अब इस चीज का डिसीजन कैसे होगा कि लेक्ष कौन है और सिमबल किसका है तो ठीक इसी तरीके से वहां पे लोगों को गुला के election commission पूशता है जो पार्टी के formation के time पे यह early जो election होता है उसमें जो पदाधिकारी होते हैं वो जिसके favor में जाएंगे वो पार्टी का मालिक बन जाएगा एक बाई आलोक सार के पास चलेंगे आलोक सार सब कुछ तो अब दिल्ली आ गया है और जब आमिशा जी से और नड़्डा साथ से मुलाकात हो गई है तो हम लोग काउंटाउन माल लें बहुत 24 यारतारीस गंटे जाके गवर्णर से कह दे कि अपना हमारा पास इतनी संख्या है शीर सेना के जो विधायक है विरोधी और इसलिए अभी सिंबल की बात तो बहुत बात में आएगी रजज़ जी इंडरा गांधी के समय में जब भी उस तब इसे पार्टी टूटी थी आप सिक्सी जाइन से दी आप देखें तो ऐसा नहीं है पार्टी टूटते है और सिंबल का मामला तो बात में चलता रहता है राश्पती का चुराओं हो जाए दूसरे चुराओं हो जाए कितने ही इस मुझे तो लगता है कि बिल्कुल अगले दो-तीन दिनों में ही यह हो सकता है उसकी प्रभूया कैसी ठीक आ रहा हूँ विशाई फाइनल काउंडाउन आलोग से भी कहरें कि फाइनल काउंडाउन शुरू हो गया जब दिल्ली आ गए मुलाकात हो गई तो मुझे लगता है जब यहां से वापस जाएंगे तो गवर्नर से टाइम लेंगे लेंगे और चिट्टी होगी उनके पास कि देखेंगे इंदिजार करेंगे क्योंकि इस तरह कि अभी स्थिती जहां तक मिलने जुलने की बात है तो एक मैं आपको फिर से कहता हूं जो कि मिलने जुलने की जो बात है वो जिम्मेदार विपक्ष के नाते मिलना जुलना वहाँ पर जो हो रहा है ये बिल्कुल वही जो राजनितिक समी करा रहा है उसको समझने की बीजेपी अभी कोशिश कर रही है मिश्या जी जो शिंदे ग्रूपे उससे कोई बातचीत तो नहीं हुई ना आपकी आपके पास प्रेम कुमार जी आपके पास आता हो ये प्रेम कुमार जी ये जो स्थिती है क्या ये सिर्फ देखने वाली बीजेपी की कि विपक्ष के रूप में देख रही है या फिर सत्ता सामने है देखिए ये पूरा मामला जो ऐसा नहीं है कि शिवसेना से सब रूठ गए रूठ जाते तो मुंबई में भी रोध होता दीरे दीरे आपने देखा सूरत में कुछ इकटा हुए कुछ गोवा आटी में गए संक्या बढ़ती रही बुलाए जाते रहे यह और उसके बाद अभी जो है सुरक्षा में रखा गया है वहां पत्रकार तक मिल नहीं पाए सारे विधा यह तो बात बनेगी में और फ्लोर पर सकता ओर के र Неहीं हो सकता और अगर मिल यह संद्स यह सब्सक्राइब लिए birनने चुना बचालforward एंडीय इचे ऑब किन राक़ाइब ले ननुट-क शूखा जसेहें, दुखक यह नदीय की च्रकार पश्क्राइब हम ये देखेंगे जो कि वहां पर सपर बंगे यह संक कार बनाने के लिए हम रूची रख रह रहे हैं ऐसा कुछ नहीं है मैं अभी भी कह रहा हूं मैं अभी भी कह रहा हूं मैं अभी बिदायकों को जो असंतोस है जो भड़ा पड़ा है उसको आप बिल्कुल ने आप भावुक पर भावुक भावुक पर भावुक चिथिया लिए इसका पाव यह मैसेज दे रहे हैं आप भी बेज रहे हैं लेकिन वहां का विधायक रिस्पॉंड नहीं कर रहा है आपको क्यों नहीं बात कर रहा है उद्धाकरे से संजेदी वेदी जी रजजा जी अगर बात पूरी करने से तो तो मै संजेदी पूरा एक एक मिनट आपके पास है कोई पैनलिस नहीं बोलेगा आप बताईए ना दिक्कत कहा है नहीं अगर होने दे थैने तो तो मैं बात करूं बोली इस बागी बॉलिए सर कोई नहीं बोलेगा आप बोली सजिग इतनी अधार हुरा यह घूर रहा है दुनिय दोतरा जा तरिम कोई नतीजा नहीं निकला आणा अभी तक पोई निवस्तीजा नहीं निकला है किया अब वो था है पर कोई तो मिल्ले नहीं या रहा है और बाद करने आ रहे हैं तो वह बनाना जा रहे हैं और वह बागी नहीं न विश्रा जी तो कह रहे हैं तो कह रहे हैं तो मनाने के लिए जब अब फोन भी कर रहे हैं चित्थी लिख रहे हैं आप भावु का पील कर रहे हैं अरे आप ही में से कोई चले जाएए न को रहा है जो जो को आपी जाएगा वह वह ही रहा जाएगा तो सरकार का क्या होगा बीजेपी कहरे साब हम तो राजनीती का स्थिर्टा है उसी को देख रहे हैं क्या है वह खुद चाते हैं कि सरकार गिरे और ये काभीच करें इनकी तो मंजसुबह वही है लेकिए आज हमारे उस खीशना के विधायक जो अगर गहे हैं बौटी में अगर हम को प्रेम से बुला रहे हैं लेकिन आप ऑसफल हो रहा है आप दस दिन से महाराष्ट के महाराष्ट केंदर में सरकार और जंका कितना प्रभावित हो रहे हैं जनता प्रभाव कितना जाती है आप लोगों ने जिस तरह से फाइलों के उपर में साइन किया आज तो वड़ाजी पाल साब ने वहां उस चीज को मंगाया भी है क्यों इतनी जल्दी थी जो सारे फाइल के उपर में आप बिल्कुल आपने लोगों क्या किया आपने 22 से 24 के बीच में आप लोगों ने फाइल के उपर में तो इसलिए यह समझना जंता चाह रही है यह जंता आप लोगों ने लोटिस तक नहीं दिया आप लोगों ने चिस तरह से सरकारी तंत्रों को दूपियों किया वहां पर वाजा करके वक्त की थोड़ी कमी है देश का सवाल में आप सभाएं आप सबका बहुत शुक्रिया मुंबई गोहाटी और दिल्ली तक जित्ता गट्ला करमता हमने समझने कुशिश करी सभी पार्टियों के लोग हमाए साथ थे कानून के जानकार भी थे क्या है सरकार बनेगी सरकार बचेगी या सरकार जाएगी तीन विकल्प हैं तीनों विकल्पों पर काम हो रहा है महाराश की बड़े निता दिल्ली में है उद्धो ठाकरे ने मिटिंग बुलाई है एंसीपी साथ खड़ी है सोनिया गानी ने फोन पर बात करी है और गोहाटी में विधायक अभी भी देश का सवाल में आज के लिए तई देश का सवाल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है महाराश में सियासत की लड़ाई मुंबई सूरत गोहाटी से होते होते अब दिल्ली पहुच गई है नंबर गेब में पिछल चुके उद्दो ठाकरे इस लड़ाई में अब कमजोर पढ़ते दिख रहे हैं ऐसा लग रहा है कि महाविकास गाड़ी सरकार का ताउंडाउन शुरू हो गया है इस पूरी लड़ाई में अब बीजेपी भी एक्शन मोड में दिख रही है बीजेपी के नेता और महाराश की पूर्फ सियम देवेन फंदन्विस दिल्ली पहुच चुके हैं फंदन्विस अमिश्या और जेपी नड़ा से मुलाकात करने हैं दिल्ली में माना जा रहा है कि इस मुलाकात में महराश में सरकार पर फाइनल फैसला लिया जा सकता है ऐसी भी खबरे हैं कि फड़नविस और शिंदे के बीच सरकार बनाने का फॉर्मूला लगभखत है हो चुका है जिसके तहट बीजेपी से 29 मंतरी और शिंदे कैम्ट से 8 कैबनेट और 5 राज मंतरी बनाये जाने की चर्चा बहुत तेज है उदर गौाटी में क्या हो रहा है? गौाटी में एकनाज शिंदे ने कहा है कि वो शिफसेना और बाला साहिब के हिंदुत को आगे लिकर चलेंगे और जल्द ही मुंबई भी जाएंगे इसी बीच उद्दो ठाकरे ने एक बार फिर बागी विधायकों को चिट्थी लिखकर भावुक अपील की है उद्दो ने बागी विधायकों से कहा है कि वो अभी शिफसेना में ही है उद्धो ने विधायकों से मदभेद भूल कर सुलाय करने का एक नियोता भी दिया है आज देश का सवाल क्या है? देश का सवाल है क्या महराश में उद्धो सरकार की उल्टी गिंती शुरू हो चुकी है? उद्धो सरकार को अब अविश्वास प्रस्ताओ की अगनी परिक्षा से गुजरना होगा? क्या शिंदे गुट ने विजेपी के साथ मिलकर महराश में नई सरकार बना पाईगी? क्या फर्णवीस और शिंदे की बीच सरकार बनाने का फॉर्मूला फाइनल हो गया है? इन सारे सवालों पर आज हम अपने महमारों से बात करेंगे लेकिन आईए पहले आपको सुनवाते हैं इस सियासी संग्रान पर आज के बड़े बैयाद मेरे ख्याल से जो भी उनका प्रपोजल हो आज का जो अपील उद्वजी ने किया है वो एक बड़े भाई के नाते किया है उद्वजी को ये जिम्मेदारी बाला साब ने दिये और एक बड़े भाई के नाते अगर आज उद्वजी एक अपील कर रहे है जो भी उनकी समस्या है वो घर में होनी चाहिए तो अगर वो घर आए और उद्वजी ने अपील किया है तो अगर वो आके एक बार उद्धव जी से बात कर सके तो कुछ हल निकल सकता है बड़ देमोक्रसी और रिष्टे ये सिर्व डायलोग से ही रिकरते हैं डायलोग बंध होना इससे कौन सा प्रश्ण है इस देश में या दुनिया में छूटा बताएं तो डायलोग इस अमस्ट ने पच्छी मंगाल का भी मैंने नाम सुना है और पच्छी मंगाल के तीम सुके पंदरा लगों का एडी का नोटी जा रहा है मैं पड़ रहा था ठीक है ये सरकार कोन बना रहा है बजी पी बना रही है लेकिन कुछ भी करो हम डरने वाले दूप में चाहे मुझे यहां से गिरप्ता करके लेके जाएंगे हाँ दुसरे आश वाच की भूमी का में है कल भी हमने स्पष्ट कर दिया कि हमने इस परिस्तिती को पूरी तरह से ध्यान में रखते हुए आने वागे दिनों में आवश्यक तब हमारी कोर टीम होगी और कोर टीम में इस विशे पे चर्चा मन्थन करते हुए फिर हम निरने करेंगे अभी कोई परिस्तिती में वेट एंड वाच हम देख रहे हैं और परिस्तिती पे नजर गराय हुए है देश का सवाल में आज समझने कुशिश करेंगे कि क्या बीजेपी के लिए बड़ा मौका है हम सबसे पहले शिफ्जेपी के पास हम चलेंगे संजे दिवेदी जी के पास संजे जी अब तो बिल्कुल खुला खेल है जब दिवेन फणनवी साब आ गए दिली अमिश्या साब से मुलाखात हो गई साथ में महेश जेट मलानी भी है यानि कानूनी दाव पेज क्या हो सकता है वो बिल्कुल साथ ने एक वरिश्वकिल चल ले है और अब अध्याक्ष क्या पहुँच गए तो बहुत जादा दिन है नहीं अब तो बीजेपी फ्रेंट फुट पे कि अध्याइए न ही बताते हुँ आप से कि फ्रेंट पुट पो बैख पुट में उसके कोई लेना देना नहीं होता है संभिधान जो कहता है संभिधान किसा आपके जल बदल करनून मना आए जया तो आप जैसे आप महाराश है जैसे आप मत्पर देश में करनाटक में इस् अब तो कुछ बजा नहीं अब तो अगर मुलाकात हो रही है और अमिश्या जी से महेश जेटमलानी जी यानि वकालक भी विल्कुल आपके साथ चल ली कानूनी दाव पेज बिल्कुल क्लियर है और उसके बाद नड़ा जी तो अब तो ग्रीन सिगनल है आगे बढ़िये साब लड़ू के ओडर दीजे बिल्कुल सही बात है जो कि ग्रीन सिगनल है लेकिन मैं पर स्थिती ये महारास्ट के अंदर में है इतनी उथल पुथल और इतनी जो उठापटक हो रही है ये स्थिती सपस्ट हो चुकी थी हाँ जहां तक बात है बताईए इतने बरेश से विधायक की जो एक संख्या है इतना औसंतोस ये बिल्कुल दिखाता है जो कि एक विधा जब चुना जाता है तो जो वोट परता है वो सिंबल पर वोट परता है विधायक के नाम पर वोट नहीं परता है आप सिंबल लेकर आते हैं पार्टी से बी फॉर्म साइन करके उसके बाद वोट परता है बिल्कुल सही बात है बिल्कुल सही बात है जो कि संबल के उपर मे आपको भेजा था जो कि उनको एक औस्थिर सरकार चाहिए आप क्या दिखाना चाहते हैं आप संजेरा आउटी का बयान अगर देखिए उन बयान में क्या कह रहा है जो कि बंदूग से बंदूग टकड़ाएगा तलवार से तलवार तकड़ाएगा यह जनता को आप कर से लिए इतना बड़ा प्रबक्ता है तो यह घ्राइटै यह जोड़िए नहीं तो आप इतना बड़ा प्रबक्ता है फिर खोड़िये इंड तो यह जोह आपको यह जर्काइब फिरिया आपके देखेंगे और विश्राजी एक मिडार ओ दिवेदी जी दमकी क्यों दी जाना है पूछ करें देखेंगे जोड़ागे देना है नहीं कहना हो कि सरक्रार हमारे में के सिंदेजी बागी हुए कर दिन में नहीं आए कोई बात नहीं हमने अपनी किपी स्वीकर से अपनी खारवाई करना शुरू कर दिया हमारे कर इनके बस है यहां पर समस्य क्या है जब तक तू थर में जाटियां पहीं तोड़ेंगे अब सरकार नहीं पोड़ सकते हैं इसके बाद आपको मौका साथ सुप्रिंग कोड़ गए अचा मिशाई जी यह तो एक सीधा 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 सवाल पूछा है वो कहरें साब सुप्रिंग कोड़ कोड़ जब विधायक आपके पास है संख्या आपके पास है आप गवर्नर के पास जाते हैं कहते साब स्पीकर आईए फ्लोर आप दा हाउस क्यों नहीं गए आप एक चीज तो इस पस्ट और यहां पर करना चाहूंगा योगि यह जो कहरें सुप्रीम कोड़ क्यों गए सुप्रीम कोड़ हम नहीं गए एकनाथ सिंदे साहब गए और यह पार्टी का आप का अंदरू इसलिए आप इस चीज को बिलकुल समझने की कोशिश करिए यह सुप्रीम कोड़ जाने वाले हम नहीं थे लिए कि यह सब्सक्राइब बढ़ी खबर आ रही है इस वाद की बढ़ी खबर आपको बता दे महाराष्ट को लेकर बीजेपी एक्टिव बोट में आचुकी है इदाव और पवार की बातचीत हुई है क्यापनेट मिटिंग से पहले बातचीत हुई है सोनिया गांदी ने भी उद्व ठाकने से बातचीत करी इदर दिल्ली में भी हल चल बहुत तेज है अमिश्या से मिल चुके है फणनवेस अब जेपी नट्डा से मुलाकात हो रही ही महेज जेटमनानी साथ ने हमारे दो वरिष संभाधाता हमसे जुड़ने हैं मुंबई से अभिशे और दिल्ली से संजे सीधे संजे कर रूख करते हैं संजे मुलाकात कहां तक हुई सरकार की बात कहां तक पहुची संजे संजे अभी कहा है किस से मिले जा रहे हैं वापसी की फ्लाइट कप की है मुंबई की और प्लान क्या है बीजेपी का बता ही संजे देखे देवेंद्र फर्णो इसको चार्टर प्लेन से आए और यहां से जेपी नड्डा के गर से निकलके मिलके निकलके गए और अमारे अमारे जो सुत्र बता रहे हैं वो यह बता रहे हैं कि इस समय उनकी मिटिंग हरी सालवे से होनी है क्योंकि कानूनी मुद्धों पर कुछ बात्चीत होनी है क्योंकि विदान सबा में जो भी कुछ होगा ट्रस्वोट के समय में लेकिन आखिरकार तो बाल आएगी कोर्ट में ही संजी आपको रहे हैं अपशेक यह तो दिल्ली का घटना क्रम है यह जो घटना क्रम यहां चला है एक घटना क्रम गुहाटी में भी है और मुंबई में भी क्योंकि सरकार तो मुंबई में बनी है पावार साब की फोन पर बात चीत हुई है सुप्रिया सूले ने काया है हम साथ खड़े हुए सोनिया गांदी ने कैपनेट मिटिंग से पहले उद्धौ ठागरे से फोन पर बात किये वहां क्या हल चले गांदी ने की बहुत बड़ी बात कुई है और बात के पात बहुत बड़ा पैसला भी महारास के हो सकता है यानि आज की महारास की केमिट होगी क्योंकि अब उद्धौ नागरे साबद में आ गया है कि उनक्या पर पता ही है कि दो बाइस ने जा रहे है यह लोगों से बुजित किया तो उसके बाद उनक्या पर रोका था तरह कि जैसे देखे लगाता दिन धलता जा रहा है दिन निकलता जा रहा है वैसे वैसे विसे उसना के लिए मुश्वत भड़ी उती जा रही है उद्धौ ठाकरे ने चाहते किस दो बड़ा खरा करें मुखमंती पर से पास संजे आपके पास वापस आऊंगा संजे फॉर्मूला बताई यह सरकार का क्या है शिंदेग्रुप को क्या मिलेगा मुखमंती दिवेंदी होंगे सरकार का गठन कब होगा संजे देखे लगता यही है कि अगले दो से तीन की दिन काफी इंपोर्टन होंगे अगले 48 से बहुततर घंटों में महराश की राजनिती की सब्सारी सच्चा ही सामने आ जाएगी कहा यही जा रहा है कि राज्यपाल अब कभी भी विदान सबाब बुला सकते हैं क्योंकि वहां प वहां ही से मांग उठेगी ट्रस्ट वोट की उद्दो ठाकरे सरकार को ट्रस्ट वोट साबित करने के लिए कहा जाएगा और विदान सबाब में जो होगा जो ट्रस्ट वोट में होगा वही फिर नतीजा सामने होगा और फिलाल आज की तारिक में हम देखे तो आज उद्द थाकरे की सरकार यानि की कभी भी गिर सकती है जिस दिन भी ट्रस्ट वोट होगा यही पास चल्एग अभी तक यह जो घटना क्रम है अभी तक यह और यह रज़त है कि वह इस्तिफा दे सकते हैं बिल्कुल देखिए यह तो साफ हो चुका है उन्दों को पता हो गया है कि उनके साथ विधायक नहीं है तो उन्हें पता है कि अब बात सामने वाली नहीं है इसलिए उनका एक बहुत इमोसल आज एक बयान भी सामने इस्टेट्मे से बस होने वाले नहीं है वह उन्होंने एक मन बना लिया है कि वह कांग्रेस की किताब तो कम वापक नहीं आएगे इसलिए उद्व ठाक लेगा इलान कर देते हैं संजे दिवेदी की पास चलेंगे उससे पहले हमाई साथ केसी कौशिक जी भी है सीनियर एडूकेट है कौशिक जी यह जो घटना करम चला एक तरफ तो राजनीच चल लई है एक तरफ फ्लोर आफ दा हाउस है एक तरफ कोट है जो मर्जर है एंटी डिफेक्शन कानून है माराश्ट वाले केस में खास तौर से शिफसेना वाले केस में जहां लगबग 40 विदायक बहाटी में व कर सकते हैं आप अपने क्रत से कर सकते हैं आप उसको प्रितक शूरूप से कर सकते हैं यह चारों कंडिशन में आप जो हैना अस्वेचा से आपकी मेमबर्श कोना माना जाता है। कि उसमें पैरा 4 में एक्जम्चन दिया है कि यदि आप उसे एक्जम्चन में आते हैं पैरा 4 ये कहता है कि यदि किसी पार्टी का वर्टिकल डिविजन हुआ हो और तू थर्ड उसके MLA जो हैं वो उसके लिए एग्री किये हो और वोकर नए किसी दूसरी पार्टी में शामिल होते हैं तो उन पे पैरा 2 अपलाई नहीं होता है आज की डेट में ये जो बागी MLA है इन पे पैरा 2 अपलाई होता है ये ये नहीं कह सकते हैं कि हम पैरा 2 से बाहर हैं ऐसा ये कानून कहता है सर एक चीज़ और आपसे समझा चाते है ये जो मर्जर वाला फॉर्मूला है किसाब किसी दूसरी पार्टी में मर्ज कर सकते हैं और एक तरफ शिवसेला खड़ी है जो कहरी ही कि साब आफ फ्लोर आफ दो हास आईए स्पीकर नहीं है पावर डिप्टी स्पीकर के पास है वो कहरी साब ये पंदरा विधायक है ये आयोग के करार दिये जाए तो दोनों में सामने चान्टेशन है एक तरफ विधायक क harsh करना चाहते है एक तरफ ये confrontation है कि साब आयोग थैयार दीजे नंबर डाउन हो जाएगा और तीसरा एक और विकल्पसर जो सामने आ गया है वो ये भी आ गया है कि साब अगर फ्लोर आफ दा हाउस आप जाते हैं तो बीजेपी भी है, मनेस भी है, वो कहने साब हम मर्ज नहीं करेंगे क्या हम अपना एक गुड बना सकते हैं तुकि पार्टी कह रही है किशिंदे गुरुप कह रहा है कि साब असली शिफ्सेरा तो हम है, सिंबल हमाय साथ, बाला साथ ठाकर हमाय साथ इन तीन विच बेशन में कानून क्या कहता है देखे हम को ये समझाना चाहिए जाता सिंबल का सवाल है सिंबल को सिंबल के बारे में ना स्पीकर को अधिकार है ना मानिय राजपाल को अधिकार है ना चीफ निस्टर को अधिकार है वो जो अधिकार है वो चुनाव आयोग को है यदि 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 बागी विदायक चुनाव आयोग के सामने जाते हैं कि साम असली सिवसेन हम ह हैं तो वो उनके उनकी पेटिशन पर दूसरे ग्रूप को नोटिस देंगे दौनों पार्टिस को सुनने के बाद चुनाव आयोग उस पर फैसला करेगी सिंबल सिंबल जो है वो उदाव ठाकरे के पास रहना चाहिए या इन बाइद के दायको जिनको एकना सिंदे अब तो इस्तीफा होना है और कैबनेट की मीटिंगे बाद वो इस्तीफा दे सकते हैं शाम रावजी अब तक यह बात चलते नहीं है कि अब तो यह सुत्रों से आपको प्ली है और जहां तक अभी पूड़े देर पहले आपके चानल पर अपरी नेजा तो प्रिया सुरिश से बताया था कि अब तक अब आपको जीने फिर एक बार सब्सक्राइकों से वाक्ता करने के गुहार लगाई है और अपनी घर पे बुलाया है और अपने घर पे आके बैट के सामने बात करें के तो अभी तक इस पिर ठीक है मना आप आश्वास हैं ठीक है मैं मान गया अब तो बिल्कुल खुला खेल है अब कुछ बचा नहीं है बहुत जादा करने के लिए क्यास लगाने की जो बात है वो बात दूसरी है मैं बात यह करता हूं कि बाई बीजेपी ने या मनसे ने ये तो बोला नहीं प्रस्ता और रखा नहीं कि हम सरकार बनाएंगे दिल्ली मिले के लिए कोई आता है तो उनका हैड आफिस है वो पता नहीं किस कारण से आईए अने उने सनी है ने और जाने यह आप के लिए यह बात इस समय नहीं मनी जाएगी मंसूर सेशन चलní होता तो मान लेता पार्लिमेंट चल Οिजेपी करीकार नी होता ही तो मान लेता आज़ माराश़ने की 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 गड़ें का पटल है और आपको रहे हैं कि सब्सक्राइब नहीं मानूंगा अमिश्या से मुलाकात हो रही है उसके नड़ा साथ से हो रही है प्रेम कुबार जी आप बहुत सही कह रहे थी कि फ्रंट फूट पे खेल रही है बीजेपी बीजेपी अब तक चुप थी लार टपक रही थी छुपा रही थी अब जो है खुल करके सामने है लेकिन फिर भी अब तक मूवस में वो सामने नहीं दीक रही है बीजेपी बीजेपी बीजेट कर रही है बिल्कुल आप उसी परिक्ष में देखा लट्टू का ओर दिया कि नहीं तो आप लेकिन आप लट्टू लाए कि नियुक्त रिए प्रेन कुमार जी करें लट्टू किलाईए विद्ट आप्यों चुपा रहें हम हमेंसा से ही हाँ ये पार्टी लट्टू खिलाने वाली पार और निश्चित तौर पर हम पार्टी बिल्कुल जो है सो लग्डू खिलाएंगे। लेकि एक चीज़ पर चरूर कहूंगा, जो एक जिम्मेदार पिपक्स के राते हैं, अहरास्त के अंगर पहले मातम मनाने की पैरी करिए। जो यूजित के अगर पिछूप तौर जो पर्दा था वो धीरे दीरे दीरे अट रहा है। आप इंदोर गए बुहारी से बिदाय का है अब क्या बचा अब तो सरकार नहीं है अलोक सर अलोक सर जी देखिए ये हम लोग कितने खेल देख चुके हैं और पहले भी हमने अपने कारेकरों में जिक्र किया है शरत पमार जी जैसे कबड़ी के खिलाड़ी रहे ना एक पाले में जाकर के अपने पाले में फिर से आ जाते हैं तो अभी भारती जिल्टा पार्टी वैधानिक रूप से चुकि अभी सुप्रिम कोड तक भी मामला पहुंचा हुआ है और इसके बाद भी जाएगा ये पक्का सब्सक्राइब और उसके बाद अब खाली ठाकरे जी की स्तीफा दे या जितना ज्यादा बेज जती करा लें श्रहत पावार यहीं चाहते हैं कि वह उद्दव ठाकरे और अधित ठाकरे का भविशित्चोपट होगा है संजे दिवेदी जी एक पर जवाब देरीजे संजे संजे दिवेदी शिफ सेना क्या पावार साब का भी कोई नहीं स्वार्थ है कि शिफ सेना नीचे चली जाए एंसीपी उपर आ जाएं कॉंग्रेस उनके साथ आ जाएं संजे दिवेदी जी असर में देगे चार्चाओं बजार कर दो नहीं है और जो काम होना चाहिए वो नहीं हो रहा है तो फिर दिक्तर यही है कोई करा मुखंते सीफा दे दें कोई करा सब्वाजी गेम केल ले तो सुसरा सरकार क्यों बनाते बाबब बना अपना है बोले के बैठ जाते तो जो आ नहीं है तेकि मैं पर कहदों आपसे यह लडाई लड़ाए लगेर जो है वह नंबर केंगी है जिसके पास नूमर जो विधायक मनाने भी कहते शिवसेना की तरफ से वो भी गोहटी में रुख गए कुछ चेंज होता है जो भावू का पील आपने करी पावार साब खड़े हुए सुप्रिया ताई बोल नहीं है सुनिया गांजी ने फोन किया कुछ एक्षन नहीं दिखा शिवसेना वहां से दस विदायक भाग के आ जाते बातों श्री के सामने हैं यह हम ठाकरे परिवार के साथ खड़े हैं कोई फाइदा नहीं होगा ना मिश्या जी बाद कम्लीट करने दी हाँ अप बिल्कुल ठोक के कहिए नहीं होगा मैं उसको ब्रेकिंग चलाओंगा लेकिन के बाद फिर हमारी आपी बाचीत होगी इस पर नहीं होगा सरकार बसेगी सरकार चलेगी अगले तुनाओं पर चली सरकार आप कैसी बात कर रहे हैं संजय जी किस बाद में जी रहे हैं संख्या है आपके पास सोला की जहां तक बात कर रहे हैं उसमें भी पता चला एक और जागर के अरे जो मनाने जाता है वह वहीं मिल जाता है आप एक चीज़ समझ बेचे आपको जो बस्तु स्थिती है वहां की वह आपको बिलकुल स्विकार कर दी पड़ेगी जिस तरह से आप लोगों ने खेल ख साथ खड़ा है हम देख रहें नसीपी कॉंग्रेस सब साथ में कड़े लेकिन इस राजनितिक लड़ाई में शिंदे ग्रूप और बीजेपी ग्रूप कहीं आगे लिख रहा है महाविकास अगाडी से प्रेम कुमार जी अभी गाड़ी कहां बढ़ी है आप कह रहें कि आज इस्तिफा हो सकता है हम तो बहुत पहले से सुन रहे है उद्धाव सरकार का सूथ पूरा मीडिया देश की सबसी करक्का प्रबबबबार की स्थिपा लेते लेते आज तक मुन अधे रहा हो रहा है स्थाइब देने की लिए वन्हा उद्दोः ठाकरे फेस्बुक लाइफ में स्थाइब देना चाहते थे अगए एक में संतो जी आपको आवाज मिले ही मेरी अलो आपका आवाज आ रहा है मेरा आवाज आ रहा है जा बेलकुल साफ आवाज आ रही बुलंद आवाज आ रही है ये जो तथ है कि उद्धो ठाकरे स्टीफा देना चाहते थे पवार साब ने रोका कि आप स्टीफा मत दीजे हम लड़ाई लड़ेंगे उसका दुनों ने प्रेस कॉन्फरेंस करी कहाँ देख लेंगे बागियों को संतोज जी दिखिए पवार साब ने स्टीफा देने के लिए स्टीफा मतलब अभी जो ये पुरा घर पोड़ के जो गवाटी गया है उद्दव जी साब के पास जो अविश्वास इन लोगों ने दिखा के सीवसेने का एक गुड़ जो अभी गवाटी में जाके बैटा हुआ है ये कहाना का उनको जो आज अगर कोई मुक्यों मंत्रे मुझे बोली है ये सब घटना होने के बाद तुरन जो वर्षा भगला खाली करने वाला है महाराश्त में बुले ये देश में बुले ये पैदा मुक्यों मंत्री रहेगा उनको कुछ सत्था के लालीज में ये सब उनो निभा वर्षा महला खाली नहीं किया अर उस ताइम जो उनके उपर बीती थी उससे उनको लगा था कि वहां जाता रहे उन लोगी कि नहाराश्त में रहे के अगर सामने आती तो अलग बात आई कोशिश कर रहा है कि विधायक वापस लोट आया लेकिन अब तक नहीं लोटे ठीक है अब एक बात फिर से चलेंगे हाँ प्रेंग कुछ बोलता हूं तो आप परसनली इमोशनल मत हो ये एक बड़ा सवाल है ये आज की भी बात मैं लॉजिकल बोल रहा हूं आप कह रहें कि उद्धव ठाकरे ने भावुक अपील की है अभी उस अपील को अमल में आने का उसका असर पढ़ने का अब कहरें कि इस तीपा देने वाले है तो अप्रयूंने की है अब एक तो फिर गलत करने की जो नौबत आई है और एक बार फिर ये गलत प्लांट की जा रही है ढार्तिय जनता पार्टी की सरकार बनाने के लिए मीडिया अधीर है पहले दिन से अधीर है और अगर प्रिसंखना नहीं पूरा होगा तो हमकी ज़्रों वाले भावव कपील कैसे कर रहे हैं दो दिन पहले तक को बोल लेंगे कि महाराज में आज आके दिखाईए रही और आप भावू का पील कर रहे हैं तेरे परकेट ब्रस्टाचार की सीमा को पार करके आज देख लीजिए इनके मंद्री जो भी बोल देखे लेना देना नहीं है जिसको जिसकी सर्कार की परणाय है वो सर्कार पचा ले सर्कार बनाने के पहले सर्कार पचा ले यह जागा देख लोला श्याम रावत जी कुछ कह रहे हैं श्याम जी श्याम साब मेरा एक सवाल है आपसे श्याम एक पार्टी पर सबसे ज़्यादा बादल थे लोग कहते हैं कोई नेता ऐसा नहीं है जो बचा पा है ऐसा नहीं हुआ अब NCP में मैं यह सवाल मुझे दिवेदी से पूछना चाहिए लेकिन मैं चाहता हूंगी अगर यह सरकार जाती है तो एक तो आरूप लगेगा कि उद्धो ठाकरे साब अपनी पार्टी को विधायकों को नहीं बचा पाए लेकिन एक कुश्चन मार्क पवार साब की भी पॉलिटिक्स पर लगेगा कि वो सरकार नहीं बचा पाए रहते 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 हैं हम हम पूरी कोशिश कर रहे हैँ पाब साबने वादा किस कि आ जानती है कि आज भी मवक्राजक पंगरेश कंगरेस को चाहते ही जहां तक पार सबकाएब 007 अन्हों है और यह कुरा विश्वाष है कि हम फिर एक बार है जोंग शुन नेगी इसंह कोई को आ करेंगे जवाब दे लिए करें जनता के पास जाएंगे ला क्या दिक्कत है आप देखिए उद्दो ठाकरे भी निकल गए है रैलीज कर रहे हैं उसके बाद अधिक ठाकरे भी रैलीज कर रहे हैं बदाइए मैं यह बोल रहा हूं कि आज कोई आद्मी वाश्रूम जाता है तो सब्सक्राइब करें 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 सरकार बचाएंगे सरकार बनाएंगे या चुनाओं में जाएंगे ये बताइए आप यही नहीं डिसाइड कर पा रहे हैं आपके पास आप्शन तीन है सरकार बचाएंगे सरकार बनाएंगे या चुनाओं में जाएंगे डिक्लेर करिये तो पहले सरकार बचाइए आप तो सरकार भी नहीं बचा पार रहे हैं ना पिछले दस दिनों से सारी कारवाई ठाप पड़ी है आप पोल रहे हमारे पास निकल कर जो कानूनी दाव पेच है एक बार फिर से समझने कोशिश करेंगे मुझे लगता है राजगीतिक बहस बहुत देर चलिए एक बार केसी कोशिख जी का फिर से रुख करेंगे आप लोग जिरा ध्यान से सुनिएगा चुकि राजणी जो इस समय चल लई है वो सिर्फ संख्या बल पर नहीं चलेगी कानून उसमें कहीं न कहीं बैरिगेट है और बैरिगेट पार करना पड़ेगा उसको समझें के लिए कोशिक जी के पास चलेंगे कोशिक जी ये तो राजनितिक बहस है सरकार रहेगी जाएगी विदाय कहा जाएंगे कहा आएंगे इसका निसकर्स क्या होगा क्या ये एक लंबी कोट की और एलेक्शन कमीशन की लडाई वो स्थमया 12 जोलाई तक है तो हमको सब को सोच लेना चाहिए जब ये इंटर्वेनी पिरेड मिल गया तो इसमें इसमें प्रॉलम तो आएगी ये लडाई कभी खतम नहीं होगी ये लडाई दुबारा सुप्रीम कोट आएगी ये ऐसा मेरा मानना है चुकि यह जो यहां त का जो समविधान होता है वही मूलभूत अधार होता है एलेक्शन कमिशन के पास वो जमा भी होता है विधायकों के संख्या आज की डेट में अगर हम मान के चले हैं तो वो शिंदे ग्रूप के पास जादा है लेकिन जो स्ट्रक्चर ऑफ दा पार्टी है वो फिलाल किया है कि जब चुनावयावग के सामने जब तत रखे जाते हैं खाली विधायक आपके किदह ने इस पर फैसला नहीं होता है जो प्रटिकल स्ट्रक्चर है पार्टी का पर जो बाइलोज है उसके साब से मैजर्टी क्या कहती है नॉर्मली चुनावयावग को उस पर फैसल में दिया था चुनावयावग ने तो हम यह समझना चाहिए कि ओर आल हम देखें तो ओर आल जो है जो सिवसेना का जो बाइलोज में हमारे सामने सारे सामसार पूरे उपस्तित नहीं है लेकिन जितना पता है उसके साब से कैडर बेस पार्टी है कैडर बेस पार्टी पर यह जो यह जो बाकी लोग बाकी जो बाकी विधायक है यह यह सिर्फ एमेलेज है इनका अभी तक ऐसा नहीं लग रहा कि इनका बाकी कैडर पर भी कंट्रोल है यदि ऐसी स्थिती रहती है तो चांसी इसके जादा है कि चुनाव आयोग जो है वो सिंबल उदाव ठाकरे के में ही दे वह इनको नहीं दे ठीक हम एक बाब फिर से चलते हैं मिशाजी देखें यह पार्टी के जो लड़ाई है वो कौशिक इन बहुत बेता समझाया किसाब एमिलेज हो सकते हैं लेकिन जो क्याडर है वो भी माने रखता है एक वैल्यू एडिशन करना चाहता था देख और कारकारणी में कौन-कौन से लोग हैं यह वहाँ पर लिख करके दिया जाता है अब इस चीज़ का डिसीजन कैसे होगा कि रास्त्री अध्यक्ष कौन है और सिंबल किसका है तो ठीक इसी तरीके से वहाँ पर लोगों को गुला के इलेक्शन कमीशन पूसता है जो अधिकारी होते हैं वो जिसके फेवर में जाएंगे वो पार्टी का मालिक बन जाएगा एक बार आलोग सार के पास चलेंगे आलोग सार सब कुछ तो अब दिल्ली आ गया है और जब आमीश शाह जी से और नडड़ा साहब से मुलाकात हो गई है तो हम लोग काउंट डाउन से कह दे कि अपना हमारा पास इतनी संख्या है शीर सेना के जो विदायक है विरोधी और इसलिए अभी सिंबल की बात तो बहुत बात में आएगी रज़त जी इंद्रा गांदी के समय में जब भी उसके पार्टी तूटी थी आप सिक्सी जाइन से दी आप देखें तो ऐसा पार्टी तूटते हैं और सिंबल का मामला तो बाद में चलता रहता है राख्षपती का चुराओं हो जाए दूसरे चुराओं हो जाए इतने ही इसी तिति आती रही है इसलिए फैसला विधायक यदी सदन में इसको गिरा देते हैं सरकार को उसके बाद सहे हो जाएगा कि विधायक इसके साथ रहते हैं ती आलोग सर फाइनल काउंडाउन मान ले अब महराज़ का शुरू हो गया है मुझे तो लगता है कि बिल्कुल अगले दो-तीन दिनों में ही यह हो सकता है उसकी प्रभूया का शुरू हो जो कि एक जिमेदार विपक्ष के नाति महरास्ट के अंदर में चुकि एक पार्टी के अंदर में एक बिधायकों का जो औसंतोस था वो बिल्कुल नजर आ रहा था जूकि जनता में भी इस तरह के औसंतोस बिल्कुल फॉर्वार्ड हो रहे थे जहां तक बात है भाजपा का तो निस्चित तरपर हम थोड़ा सा भी देखेंगे इंदिज संजे दिवेदी जी कहरें साथ विपक्ष की तरह हम देख रहे हैं क्या हो रहा है कि रहे हैं कि साथ जो राजनितिक समीकरान है उसको समझने की बीजेपी अभी कोशिश कर रही है मिशा जी जो सिंदे ग्रूप उससे कोई बातचीत तो नहीं हुई ना आपकी अधिश के नाते में ध्याम दे रहे हैं बीजेपी वाले किसाब क्या हो रहा है और कुछ नहीं है राजनितिक आई सिर्था है माराष में इसलिए विपक्ष देख रहा है क्या हो रहा है पर प्रेम कुमार जी आपके पास आता हूं यह जो स्थिती है क्या यह सिर्थ देखने वाली बीजेपी की कि विपक्ष के रूप में देख रही है या फिर सत्ता सामने है देखिए यह पूरा मामला जो ऐसा नहीं है कि शिवसेना से सब रूट गए रूट जाते तो मुंबई में भी रोध होता नहीं लॉड भी में और एकेले में बात करते थी यह नहीं पत्रकार उख 198 अख् improvements नहीं था पर सरकार बन गई या सरकार बनाने के लिए हम रूची रख रहे हैं ऐसा कुछ नहीं है मैं अभी भी कह रहा हूं आप अपने विधायकों को जो असंतोस है जो भड़ा पड़ा है उसको आप बिल्कुल ने आप भावुक पर भावुक चिथियां लिए लेकिन वहां का विधायक रिस्पॉंड नहीं कर रहा है आपको क्यों नहीं बात कर रहा है उद्व ठाकरे से संजेदी वेधी जी रजाज़ जी अगर बात पूरी करने तो तो मैं बोलूंगा वंदा मैं सांस हो जाता हूं हैं अभी तक कोई नतीजा नहीं निकले अभी तक नतीजा नहीं निकला किया अब बनेन वह में होगा क्या ना मिधान्सबद pleasure यहां की वाटी लगवादा भाजन्ता पार्टी करें लगवा दी जाएंगी वहां स्टीकर मिलने नहीं आ रहा है नहीं बात करने आ रहा है और वह वह बना रहा है और बागी नहीं ना गवादी में सुस्टा स्टीकर मिश्चे के लिए आप फोन भी कर रहे हैं तील लिख रहा है आप भाबुक ऐपील कर बिजेपीद साहब हम तो राजनीति का सिर्था है उसी को देख रहे कि अप्र दूर से बैट की देख रहे हैं और अच्छितिया लिगने में क्या बुढा है लेकिन आप उसफल हो रहा है आप दस दिन से महाराष्ट के अंदर में सरकार और जंका कितना प्रभावित हो रही है आप लोगों ने जिस तरह से फाइलों के उपर में साइन किया आज तो वड़ाजी पाल साब ने उस चीज को मंगाया भी है क्यों इतनी जल्डी थी जो सारे फाइल के उपर में आप बिल्कुल आपने लोगों क्या क्या किया आपने 22 से 24 के बीच में आप लोगों ने फाइल के उपर में तो इसलिए यह समझना जंकता चाह रही है यह जंकता आप लोगों ने नोटिस तक नहीं तिया आप लोगों ने चिस तरह से शेंटार एगेंसियों को वहां तर भुद्धार को जिस तरह से सरकारी तंत्रों को दूपियों किया वहां पर वाजा करके बग की थोड़ी कमी है देश का सवाल में आप सभाएं आप सब का पहुत शुक्रिया मुंबाई गोहाटी और दिल्ली तक जित्ता गट्ला करमता हमने समझने कुशिश करी सभी पार्टियों के लोग हमाए साथ थे कानून के जानकार भी थे क्या है सरकार बनेगी सरकार बचेगी या सरकार जाएगी तीन विकल्प हैं तीनों विकल्पों पर काम हो रहा है महाराश की बड़े निता दिल्ली में है अब दिल्ली पहुच गई है नमबर गेब में पिछर चुके उद्धो ठाकरे इस लड़ाई में आप कमजोर पड़ते दिख रहे हैं ऐसा लग रहा है कि महाविकास गारी सरकार का ताउंडाउन शुरू हो गया है इस पूरी लगाई में अब बीजेपी भी एक्शन मोड में दिख रही है बीजेपी के नेता और महाराश की पूर्फ सीम देवेन फननविस दिल्ली पहुच चुके हैं फननविस अमिश्या और जेपी नड़ा से मुलाकात कर रहे हैं दिल्ली में माना जा रहा है कि इस मुलाकात में महाराश में सरकार पर फाइनल फैसला लिया जा सकता है ऐसी भी खबरे हैं कि फननविस और शिंदे के बीच सरकार बनाने का फॉर्मूला लगधक्त है हो चुका है जिसके तहट बीजेपी से 29 मंतरी और शिंदे कैम से 8 कैबनेट और 5 राज मंतरी बनाये जाने की चर्चा बहुत तेज है उदर गौाटी में क्या हो रहा है? गौाटी में एकनाश शिंदे ने कहा है कि वो शिफसेना और बाला साहिब के हिंदूत को आगे लेकर चलेंगे और जल्द ही मुंबई भी जाएंगे इसी बीच उदर ठाकरे ने एक बार फिर बागी विधायकों को चिथी लिखकर भावुक अपील की है उद्रो सरकार को अब अविश्वास प्रस्ताव की अगनी परिक्षा से गुजरना होगा क्या शिंदे गुट ने विजेपी के साथ मिलकर महराश्ट में नई सरकार बना पाईगी क्या फननवीस और शिंदे के बीच सरकार बनाने का फॉर्मूला फाइनल हो गया इन सारे सवालों पर आज हम अपने महमारों से बात करेंगे लेकिन आईए पहले आपको सुनवाते हैं इस सियासी संग्रान पर आज के बड़े बैया अगर अगर शुद्या और शुद्या और शुद्या आज के बात करेंगे बात नहीं है सब्सक्राइब यह और आप राज्यपाइब राज्य बात निए है हाइब यूप से जो भी ना प्रपोजल हो। एक ला के नाती क कि अगर आज अपील कर रहे हैं जो भी उनकी समस्या है घर में लात इतए खांए तो अगर आए अगर में आपिल किय interpret आख कर दो पुद्धव जी से बात कर सके तो कुछ ना कुछ हाल निकल सकता है बड़ देमोक्रसी और रिष्टे यह सिर्व डाइलोग से ही हरिकरते हैं डाइलोग बंध होना इससे कौन सा प्रश्ण है इस देश में या दुनिया में चुटा है बताइए सो डाइलोग इसमस्ट ने बच लेकिन कुछ भी करो हम डरने वाले दूख में चाहे मुझे यहां से गिरप्ता करके लेके जाएंगे हैं हाद दुसरे स्वात्तमत्रा सा लड़ाएं यह देशा में वाच की भूमी का में है कल भी हमने स्पष्ट कर दिया कि हमने इस परिस्तिती को पूरी तरह से ध्यान में रखते हुए आने वागे दिनों में आवश्यक तब हमारी कोर्टीम होगी और कोर्टीम में इस विशे पे चर्चा मंथन करते हुए फिर हम निरने करेंगे अभी कोई परिस्तिती में वेट एंड वाच हम देख रहे हैं और परिस्तिती पे नजर लगाए हुए है देश का सवाल में आज समझें कुशिश करेंगे कि क्या बीजेपी के लिए बड़ा मौका है देवेन फनननिस अगर मुंबई से दिल्ली आते हैं अमिश्या से मिलते हैं महीर जेट मलानी साथ में रहते हैं उसके बाद जेपी नटा के घर जाते हैं मिटिंग स्टार्ट हो जाती तो क्या कवायक शुरू हो गई है जो यह मौका था उसमें बीजेपी आगे बढ़ गई है अब तक शान्ती शिंदे गुरूप क्या कहेगा वहां के जो विधायक हैं ये भी ख़वर आ रही है कि कुछ लोगों कहरें हम मर्ज नहीं करेंगे उसका फॉर्मला क्या होग कोट क्या करेगा क्या उद्दोट सरकार की उल्टी गिंती शुरू हो गई एक बर लंबा चौब पानल हमाई साथ हैं हमाई साथ इस्टूडियो में आरके मिश्रा जी हैं बीजेपी की पक्ष रखने के लिए संजे दिवेदी जी हैं शिर्थ सेना से हमाई साथ हैं संतोष पर दूकर एंस पी की तरफ से हमाई साथ है हैं साथ ही साथ श्याम रावत जी एंस से हमसे जुड़ेंगे खेन प्रेम कुमार जी हमाई साथ स्टूडियो में मौजर पहले हैं सातीं GPS सím से जूढ़ेंगे और सातीं हमाई साथ केसी कौशिक जी भी होंगे जो की फॉर्मर न फणनवी साब आ गए दिल्ली अमिश शाह साब से मुलाकात हो गई साथ में महेश जेट मलानी भी यानि कानूनी दाओं पेज क्या हो सकता है वो भी को साथ ने एक वरिश वकिल चल ले हैं और अब अध्यक्ष क्या पहुंच गए तो बहुत जादा दिन है नहीं अब तो जैसे आपे महराश हैं जैसे मत्य प्रदेश में खनाटक में स्टीपा दिला के सरकार बना ली दर्वेश रेकानून का ब्रोथ किया लेकिन अब पिक्ष्ट यहां पर तूठट अगर हमें सिवसेना को तोड़ना है तो तूठट मजार्टी के अवस्ता है क्यों आवस्ता प पकालक भी विल्कुल आपके साथ चली कानूनी दावपेज बिल्कुल क्लियर है और उसके बाद नडड़ा जी तो अब तो ग्रीन सिग्नल है आगे बढ़िए साब लड़्डू के ओड़र दीजे बिल्कुल सही बात है जो कि ग्रीन सिग्नल है लेकिन मैं एक चीज जरूर स्पस्ट करना चाहूंगा आपके चैनल के माध्यम से जहां तक बात है जो कि ये सरकार जब फाउंडेशन हुई थी जब इस सरकार की महागारी सरकार की इसका भाविस उसी दिन तय हो गया था जो आज जो परिस्थिती ये महारास्ट के अंदर में है इतनी उथल पुथल औ इतनी जो उठापटक हो रही है ये स्ठीटी स्पस्ट हो चुकी थी हाँ जहां तक बात है बताईए इतने बरेश से विधायक की जो एक संख्या है इतना औसंतोस ये बिल्कुल दिखाता है जो कि एक विधायक कितने जनता का जन परतमीदी होता है और बिल्कुल जनता में जो ऑसंतोस की भावना थी ये आज बिल्कुल उजागर हो गई है महरास्ट के अंदर में इसमें 20 में रोखूंगा आपको मेरा अपना मानना है विधायक जब चुना जाता है तो जो वोट परता है वो सिंबल पर वोट परता है विधायक के नाम पर वोट नहीं परता है क्या जनता को इसी अपेक्षा के साथ आपने जनता में चुन करके आपको भेजा था जो कि उनको एक औस्थिर सरकार चाहिए आप क्या दिखाना चाहते हैं आप संजेर आउट का बयान अगर देखिए उन बयान में क्या कह रहा है जो कि बंदूग से बंदूग टकराएगा त इशा कराएगे यह जाटा को आप सकति प्रवक्ता के एक टमना तीजिये इतने मुद्धा नहीं चैने अंधे नहीं है पुरे देस को ग्यांदेने की जैट आपको जैश्य क्यां दे रहा है अब भी हार में उनक्ता राजे भी इस अब प्रवंक्ता हूं चोड़िए तरे मे जोटा प्रफाइब दिवेदी जी दमकी क्यों दी जाना है पुछ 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 पूले लगते हैं तो अपने कर दिया हमारे इनके बस है यहां पर समस्ते क्या है जब तक तूथ तोडेंगे यह तूथ मेज़ादी जब तक आप तक आप सर्कार ने खोड़ सकते हैं आपको मौका साथ सुप्रिंग कोट तो गए अचा मिशाइजी ये तो एक सीधा सीधा सवाल पूछा है वो कहने साथ सुप्रिंग कोट कोट गए जब विधायक आपके पास है संख्या के पास है आप गवर्नर के पास जाते हैं कहते हैं साथ स्पीकर आईए फ्लोर आप दा हाउस क्यों नहीं गए आप एक चीज़ तो इस पस्ट और यहां पर करना चाहूंगा यो कि यह जो कह रहे हैं सुप्रीम कोट क्यों गए सुप्रीम कोट हम नहीं गए एकनाथ सिंदे साहब गए और यह पार्टी का आप प्रांद दे रहे हैं देखिए देश में आजगता कि कि इस पिपी आप उपने पैदा कर रखी है और यह एक चीज़ आपको पता देता हूं अप सब्कूर रही है इस वक्ती बड़ी खबर आपको बता दे महराश्ट को लेकर बीजेपी एक्टिव मोट में आ चुकी है बड़ी खब सबनानी साथ ने हमारे दो वरिस संबादाता हमसे जुड़ने हैं मुंबई से विशेप और दिल्ली से संजे सीधे संजे कर रूख करते हैं संजे मुलाकात कहां तक हुई सरकार की बात कहां तक पहुची संजे संजे अभी कहां है किस से मिलने जा रहे हैं वापसी की फ्लाइट कप की है मुंबई की और प्लान क्या है बीजेपी का बता ही संजे देखे देवेंद्र फर्णो इस कुछ चार्टर प्लेन से आए और यहां से जेपी नड्डा के गर से निगल के मिलके निगलके और अमारे अमारे जो सुत्र बता रहे हैं वो यह बता रहे हैं कि इस समय उनकी मिटिंग हरी सालवे से होनी है क्योंकि कानूनी मुद्दों पर पावार साब की फोन पर बातचीत हुई है सुप्रिया सूले ने काया हम तो साथ खड़े हुए सोनिया गानी ने कैपनेट मिटिंग से पहले उद्दों ठाकरे से फोन पर बात किये वहां क्या हल चले तो अब उद्दो ठाकरे साथ बे आ गया है कि उनके पास तंख्या पल नहीं है और इसलिए वह स्तिपार जैसे इसके आपको पता ही है कि दो बाश्तिपार दिने जा रहे थे जिस दिन वह यूद्द किया तो उसके बाद उनमर पर रोका था तरह जैसे जैसे देखे लगा स के रही हैं दिन भांटा जा रहा है निकलता जा रहा है वैसे वैसे शूसरा के यजिस दिन उनकरी खड़ी अगया रही है पड़ी ख़दत जा दिया heureई है किसले यालोग期 बड़ी ख़दयार बनेट के बाद यह थिए स्क्रीन पर संजे अपके पास आउगा संजे फार्मुला बताई सरकार का क्या है शिंदेग्रुग को क्या मिलेगा मुख्म existential divendhi होगे सरकार का गठन कब होगा संजे देखी लगता यही है कि अगले 2-3 दिन काफी important होंगे अगले 48-32 गंतों में महराश की राजनिती की सब्सारी सच्चा ही सामने आ जाएगी कहा यही जा रहा है कि राज्यपाल अब कभी भी विदान सबाब बुला सकते हैं क्योंकि वहाँ पर ट्रस्ट वोट की मांग मंसे उटा सकती है जो राज ठाकरे की पार्टी है जो कहा जा रहा है कि शीव सेना का जो बागी गुटे वो मंसे में शामिल हो सकता है या मंसे में विले कर सकता है तो वहाँ ही से मांग उठेगी ट्रस्ट वोट की उद्दो ठाकरे सरकार को ट्रस्ट वोट साबित करने के लिए कहा जाएगा और विदान सवा में जो होगा जो ट्रस्ट वोट में होगा वही फिर नतीजा सामने होगा और फिलाल आज की तारिक में हम देखे तो आज उद्धो ठाकरे सरकार के पास नंबर नहीं है जमिन खिसक चुकी पूरी तरह से उद्धो ठाकरे की सरकार यानी की कभी भी गिर सकती है जिस दिन भी ट्रस्ट वोट होगा यही माना जा रहा है अब शेक के पास चलेंगे अब शेक का ये जो घटना क्रम है अभी तक यह हो रहा था फ्लोर आफ दा हाउस चलेंगे समझेंगे बार-बार संजे राउत कह रहे थे आईए ना शक्ति प्रिक्शन करिए लेकिन आप कह रहे हैं कि स्टीफा दे देंगे तो क्या आज उद्धो ठाकरे स्वैम हार माल लेंगे कि साब आप कुछ नहीं हो सकता बिल्कुल देखिए ये तो साफ हो चुका है उन्दों को पता हो गया है कि उनके साथ विधायक नहीं है तो उन्हें पता है कि अब बात सामने बात बनने वाली रही है इसलिए देखिए उनका एक बहुत इमोसल आज एक बयान भी सामने इस्टेट्मेंट सामने आया उन बागी विधाकरों के लिए कि आप आईए और यहां पर हमांके इसामने बात करते हैं लेकिन उन्हें उन्हें एक मन बना लिया है कि वह कंग्रेस इसलिए संजे दिवेदी की पास चलेंगे उससे पहले हमाई साथ केसी कौशिक जी भी है सीनियर एडूकेट है कौशिक जी यह जो घटना करम चला है एक तरफ तो राजनीच चल लई है एक तरफ फ्लोर आफ दा हाउस है एक तरफ कोट है जो मर्जर है एंटी डिफेक्शन कानून है माराश्ट वाले केस में खास तोर से शिफसेना वाले केस में जहां लगबग 40 विदायक बहाटी में ह वह कहां इस्टम करता है कोशिक जी छोड़ते हैं तो कर सकते हैं आपने क्रत से कर सकतेओं आप उसको प्रतक्वित से कर सकते। यह चारों कंडिशन में आप अस्वेच्छा से आपकी membership छोडना माना जाता है। अब या बात आती है कि उसमें पैरा समें общen में यह कैना है कि यह वडूना certified venture से का दिफास बigोर वो उसके लिए agree किये हों और वोकर नए किसी दूसरी पार्टी में शामिल होते हैं तो उन पे पेरा टू apply नहीं होता है आज की डेट में ये जो बागी MLA है इन पे पेरा टू apply होता है ये ये नहीं कह सकते हैं कि हम पेरा टू से बाहर हैं ऐसा ये कानून कहता है सर एक चीज़ और आपसे समझना चाते हैं ये जो merger वाला फॉर्मूला है किसी दूसरी पार्टी में merge कर सकते हैं और एक तरफ शिवसेला खड़ी है जो कह रही ही कि साब आप floor of the house आईए speaker नहीं है power deputy speaker के पास है वो कहरी साब ये 15 विधायक है ये आयोग के करार दिये जाए त वो ये भी आगया है कि साब अगर floor of the house आप जाते हैं तो BJP भी है MNS भी है वो कहने साब हम merge नहीं करेंगे क्या हम अपना एक good बना सकते हैं क्योंकि party कह रही है कि शिंदे group कह रहा है कि साब असली शिवसेला तो हम है सिमबल हमारी साथ वालसा थाकरे का नाम हमारे साथ इन तीन registration में कानून क्या कहता है खेखे हम को समूझना चाहeder सिमबल का सवाल है सिमबल को सिमबल के बारे में ना speaker को अधिकार है ना मानिय राजब्सփण को को अधिकार है ना Chief Minister को अधिकार आयोग को है यदि यदि बागी विदायक चुनाव आयोग के सामने जाते हैं कि साम असली सिवसेन हम हैं तो वो उनकी पैटिशन पर दूसरे ग्रूप को नोटिस देंगे दौनों पार्टिस को सुनने के बाद चुनाव आयोग उस पर फैसला करेगी इनके पास रहना चाहिए यह यह फ्लोर में डिसाइड नहीं हो सकता है लेकिन उससे पहले श्याम रावज जी भी हमाएं साथ है श्याम रावज जी यह जो घटना क्रम है और जो मेरे समवादाता बता रहे है वो साफ कह रहे हैं कि साब अब तो इस्तीफा होना है और क्याबनेट की मीटिंगे बाद वो इस्तीफा दे सकते हैं श्याम रावज जी अभी तक यह बात चलते नहीं है क्याबनेट के उसके बाद स्टीफे होंगे अब तो यह सुत्रों से आपको खबत बिली है और जहां तक अभी पुड़े दिर पहले आपके चेकल में अपनी नेजा सुप्रिया सुलिच से बताया था जञा कि अभी तक इस फिर एक बार अभी तक आश्वास थे हैं तो अभी तक आश्वास है ठीक है मैं मान गया आपकी बात हमाई साथ स्टूडियो में एक है मिश्रा जी भी है मिश्रा जी अब तो बिल्कुल खेले अब कुछ बचा नहीं बहुत जादा करने के लिए क्यास लगाने की जो बात है वो बात दूसरी है मैं बात ये करता हूँ कि बाई बीजेपी ने या मनसे ने ये तो बोला नहीं रस्ता और रखाने की हम सरकार बनाएंगे दिल्ली मिले के लिए कोई आता है तो उनका हेड़ आफिस है वो पता नहीं किस कारण से आएगी ने ने सुनिये ने आप कयास लगाए कि वो इसके लिए नहीं होंगे ये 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 बात इस समय नहीं मानी जाएगी मंसूर सेशन चला होता तो माल लेता पारलिमेंट चला होता तो माल लेता बीजेपी कारणी चलने होती तो माल लेता आज पतल है और आप कहर रहे है कि साथ यूई मिले आरा है मिश्रा जी नहीं मानूंगा तेम कुभार जी इस समय अगर देवें पाननमिस आ रहे हैं महेश जेट पनानी साथ नहीं है अमिश्छा से मुलाकात हो रही है उसके लड़ा साथ से हो रही है अब क्या बचा प्रेम कुभार जी आप मुझे ऑफिसियल डेक्लेररेशन बता प्रेम कुभार जी बता दीए ना ओफिसियल क्या होता है रजजट जी आप बहुत सही कह रहे थी कि फ्रंट फुट पे खेल रही है बीजेपी बीजेपी अब तक चुप थी लार टपक रही थी चुपा रही थी अब जो है खुल करके सामने है लेकिन फिर भी अब तक प्रेम कुभा जो है यहां पर जिस तरह से महरास्ट में उधल बुधल चल रही है उसी नाते याभी मिलना जुलना जो होड़ा है बिल्कुल आप उसी परपेच्छ में देखे लटू का ओडर दिया कि नहीं दिया आज आप लटू लाइं कि लाई इस परें कुमार जी करें लटू खिलाई है जिकरें लटू खिलाई है उपन करिये बिल्कुल आप क्यों चुपा रहे हम हमेशा से ही यह पार्टी लटू खिलाने वाली पार्टी रही है और निश्चित तोर पर हम पार्टी बिल्कुल जो है से लटू खिलाएगी लेकिन एक चीज़ में चलूर कहूंगा जो एक जिम्मेतार विपक्स के नाते हरास्त्र के अंब मातम मनाने की बैयारी करिए एक बार एंसीपी संतोज ये वाई सा संतोज जी अब तो बिल्कुल पिचर क्लियर हो रही है जो धुंदलापन था जो पर्दा था वो धीरे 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 अट रहा है अब क्या बचा अब तो सर्कार नहीं है आलोक सर आरा अलोक सर जी देखे ये हम लोग कितने खेल देख चुके हैं और पहले भी हमने अपने कारेकरों में जिक्र किया है शरत पमार जी जैसे कबड़ी के खिलाडी रहे ना एक पाले में जाकर के अपने पाले में फिर से आ जाते हैं तो अभी भारती जिल्टा पार्टी वैधानिक रूप से चुकि अभी सुप्रिम कोड तक भी मामला पहुंचा हुआ है और इसके बाद भी जाएगा ये पक्का मानिए ये कहानी यहां कतब नहीं होगी लेकिन यह है कि सब लोग आप और हम चर्चा करें पूरी तैयारी हो है वह घोषणा जब तक नहीं होती उसको उस तरह से करके वह दलबनल कानून आजाएंगे जिश्चित रूप से तैयारी है और उसके बाद अब खाली ठाकरे जी की स्तीफा दे या जितना ज्यादा बेज जती करा लें श्रहत पवार यहीं चाहते हैं कि वह उद्दव ठाक ताकरे और अधित टाकरे का भविशी चोपट होता है तीक है तीवेदी जी एक पर जवाब देढ़ीजे शाज्व सेना क्या पवार साब कोई नहीं स्वार्थ है कि शिवसेना नीचे चलिजाएं नसीपी उपर आजाएं गॉंग्रेस उनके साथ आजाएं संजे दिवेदी जी असल में देगे चार्चाओं बजार करना है और जो काम होना चाहिए वो नहीं हो रहा है तो फ़रे दिक्तर ही है कोई करा मुखंते सीवा देदें कोई करा साल मवाजी गेम खेल ले तो सुसरा सरकार क्यों बनाते अपना है बोले के बैठ जाते तो जो अपना है फैल नह पासाने पनाई गारे फाल साय हो चैन्जा जी गाया में इक चोटा सवाल अब तॉटा सवाल जो विदायक मनाने भी विजिए शिप सेना की तरыт में रुख गये कुछ शेंज कोंँ सबसें अब हनुए जो भावू का पील आपने करी पावार साथ खड़े हुए सुप्रियात आई बोल नहीं है सुनिया गांजी ने फोन किया कुछ एक्षन नहीं दिखा शिर्फ सेना वहां से दस विदायक भाग के आ जाते बातों श्री के सामने कि हम ठाकरे परिवार के साथ खड़े हैं यह पाव कंप्लीट करने दिया है तो नहीं हो रहा है संजे जी हमारे समवादाता कहने के बाद स्टीफा है आप बिल्कुल ठोक के कहिए नहीं होगा मैं उसको इपर ब्रेकिंग चलाओगा लिगी कैबनेट के बाद पर हमारी आपकी बाचीत होगी इस पर नहीं होगा सरकार बचेगी सरकार चलेगी अगले तुनाओं पर चली सरकार आप कैसी बात कर रहे हैं संजे जी किस बाद में जी रहे हैं संख्या है आपके पास अब आपको बिलकुल स्विकार कर दी पड़ेगी जिस तरह से आप लोगों ने खेल खेला है जिए बिधायकों में भी औस अंतोस है यह बिलकुल साथ हो चुकी है इसलिए अब आप अपने आपका प्रेम कुबार जी यह जो विपक्स था हलाकि अभी तक साथ खड़ा है हम देख रहे हैं नसीपी कॉंग्रेस सब साथ में कड़े लेकिन इस राजनितिक लडाई में शिंदे ग्रूप और बीजेपी ग्रूप कहीं आगे लिक रहा है महाव सरकार का इस्तीफा सूत्र अरे पूरा मीडिया देश की एक्सपोज हो गई उद्दो सरकार का इस्तीफा लेते लेते आज तक भी उस्तीफा हुआ आज भी मैं कह रहा हूं रहा जड़ी बाजिकल पाक्रेम कुमार जी अब आपने एक सवाल उठाए दस सकेंड़े दीजे ख संतोज जी आपको आवाज मिले ही मेरी वेलकुल साफ आवाज आ रही बुलंद आवाज आ रही है यह जो तत्थ है कि उद्दो ठाकरे इस्तीफा देना चाहते थे पवार साब ने रोका कि आप इस्तीफा मत दीजे हम लड़ाई लडएंगे उसका दुन्होंने प्रेस कॉन कि पवार साफ ने स्तीफा देने के लिए स्तीफा मतलब अभी जो ये पुरा घर पोड़के जो गवाटी पहे है उद्दव जी साफ के पास जो अविश्वास इन लोगोंने दिखा के सीउसेने का एक गुड़ जो अभी गवाटी में जाके बैटा रहा है ये काना का उनको आज अगर कोई मुक्यमंत्री मुझे बोली है ये सब गटना होने के बाद तुरन जो वर्शा भगला खाली करने वाला है महारास्ता में बोले ये पहला मुक्यमंत्री रहेगा उनको कुछ सत्था के लालीज में ये सब उनों ने वर्शा महाला खाली नहीं किया और उस लिए इसके लिए मुझे मेरे उपर कहा ना कहा ना राजगी वहां जाता रहे उन लोगी कि नहारास्ता में रहे के अगर सामने आती तो अलग बात पाई हां वहां कोशिश है उंका परिवार कोशिश कर रहा है कि विदायक वापस लोटाए लेकिन अब तक नहीं लोटे ठी मैं मीडिया को देश की मीडिया पर जब मैं कुछ बोलता हूं तो आप परसनली इमोशनल मत हो यह एक बड़ा सवाल है यह आज की भी बात मैं लॉजिकल बोल रहा हूं आप कहरें कि उद्धाव ठाकरे ने भावुक अपील की है अभी उस अपील को अमल में आने का उसका अ करने की जो नौबत आई है अरे एक बार फिर यह गलत प्लांट की जा रही है भावुक भारतिये जनता पार्टी की सरकार बनाने के लिए मीडिया अधीर है पहले दिन से अधीर है और अब बार पिर सकना नहीं पूरा होगा अधीर है तो चौपाटी पर आपके जिए अधीर है और आप भावुक अपील कैसे कर रहे हैं दो दिन पहले तक तो भोल लेंगे कि महारास में आपके दिखाए यह जाए और अब भावुक अपील कर रहे हैं ब्रस्टाचार की सीमा को पार करके आज देख लिए इसके अध कर देख लिए कि बार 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 बीजीपी ने महारास में सेल लायकां किया है एनीवे देख भुक अखुक देख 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 लिए जो बचापा है ऐसा नहीं हुआ आप NCP में मैं यह सवाल मुझे दिवेदी इससे पूछना चाहिए लेकिन मैं चाहता हूँ कि क्रॉस कुछनिंग आप से भी हो क्योंकि आप एलाइज पार्टर रहे हैं इसमें कहने में कोई हर्ज नहीं होगा उद्धोर ठाकरे बले ही मुख्मंत्री हैं लेकिन सुपर पावर पावार साब इसको कहने मुझे कोई हर्ज नहीं है लेकिन अगर आज सरकार गिरती है अगर इस सरकार जाती है तो एक तो आरूप लगेगा कि उद्धोर ठाकरे साब अपनी पार्टी को विधायकों को नहीं बचा पाए लेकिन एक कुश्चन मार्क पावार साब की भी पॉलिटिक्स पर लगेगा कि वो सरकार नहीं बचा पाए रहते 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 हैं हम पुरी कोशिश कर रहे हैं पुरी कुशिश कर रहे है है पुरी कोशिश कर रहे हैं सरकाव बचयाती है अब यह सरकाय बच य now भी बाच और रह्या है verse के मिशाई जवाब दे लिए करें जनता के बाद जाएंगे ला क्या दिक्कत है आप देखें उद्दो ठाकरे भी निकल गए रैलीज कर रहे हैं उसके बाद अधित ठाकरे भी रैलीज कर रहे हैं बदाएए मैं यह बोल रहा हूं कि आज कोई आद्मी वाश्रूम जाता है तो जवाब दे लिए जवाब कर रहे हैं आप की सामने हैं आप वर्षा बंगला आप छोड़ रहे हैं सरकार कैसे बचेगी कभी धंकी दे रहे हैं कभी अनुवे कर रहे हैं कभी इस्तिवा की बाते आ रहे हैं सरकार बचाएंगे सरकार बनाएंगे या चुनाओं में जाएंगे यह बताइए आप यहीं नहीं डिसाइब कर पा रहे हैं आपके पास आप्शन तीन है सरकार बचाएंगे सरकार बनाएंगे या चुनाओं में जाएंगे डिकेर कर यह हम क्यों दे हम सरकार बचाएंगे त तो पहले सरकार बचाई है आप तो सरकार भी नहीं बचा पार रहे हैं ना पिछले दस दिनों से सारी कारवाई ठब पड़ी है आप बोलने हमारे पास संख्या बाल है निकल कर जो कानूनी दाव पेच है एक बार फिर से समझने कोशिश करेंगे मुझे लगता है राजगीतिक कहीं बैरिगेट है और वो बैरिगेट पार करना पड़ेगा उसको समझे के लिए कौशिक जी के पास चलेंगे कौशिक जी यह तो राजनितिक बैस है सरकार रहेगी जाएगी विदाय कहा जाएंगे कहा आएंगे इसका निसकर्स क्या होगा क्या ये एक लंबी कोट की और 12 जॉलाई तक है तो हमको सब को सोच लेना चाहिए जब ये इंटर्वेनी पिरेड मिल गया तो इसमें इसमें प्रॉलम तो आएगी ये लड़ाई का भी खतम नहीं होगी ये लड़ाई दुबारा सुप्रीम कोट आएगी ये ऐसा मेरा मानना है चुकि यह जो यह जो यहां अधार होता है election commission के पास वो जमा भी होता है विधायकों के संख्या आज की डेट में अगर हम मान के चले हैं तो वो शिंदे ग्रूप के पास जादा है लेकिन जो structure of the party है वो फिलाल उद्धो ठाकरे के साब के पास दिख रहा है ऐसे में जो फैसला election commission करता है full bench जब बैठती है तो उसमें तीम मेरिट के clause क्या होते है देखे जहां तक आपने बहुत सही विशलेशन किया है कि जब चुनावयाविक के सामने जब तत रखे जाते हैं खाली विधायक आपके किदर है इस पर फैसला नहीं होता है जो political structure है party का जो bylaws है उसके साब से majority क्या कहती है normally चुना cycle के बाद आई तो उस ताइम फैसला अखलेश यादर के पक्ष में दियाता चुनायोग अपने तो हम यह समझना चाहिए कि overall है दी हम देखें तो overall जो है जो सिवसेना का जो bylaws में हमारे सामने सारे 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 पूरे उपस्रित नहीं है लेकिन जितना पता है उसके हिसाब से केडर बेस पार्टी है केडर बेस पार्टी पे मैजोर्टी आज की डेट पर भी उदाव ठाकरे का लगता है यह जो यह जो बाकी लोग बाकी जो बाकी विदायक है यह यह सिर्फ MLS है इनका अभी तक ऐसा नहीं लग रहा कि इनका बाकी केडर पर भी कंट्रोल है यदि ऐस स्थिति रहती है तो चांसी इसके ज़्यादा है कि चुनाव आयोग जो है वो सिंबल उदाव ठाकरे के फेवर में ही दे वो इनको नहीं दे ठीक हम एक बाब फिर से चलते हैं मिशाजी देखें ये पार्टी के जो लडाई है वो कौशिक जी ने बहुत बेता समझाया किसाब अब एमिलेज हो सकते लेकिन जो क्याडर है वो भी माने रखता है एक वैल्य एडिशन करना चाहता था देखें बिधायक क्या है सरक्यार क्या है वो अलग है पार्टी का जब रजिस्टेशन होता है वो इलेक्शन कमीशन में होता है सबसे पहले जब फॉर्म भरा जाता है तो वहां रास्त्री अध्यक्ष कौन है उपाध्यक्ष कौन है ट्रेजरार के है ये सारे और कारकारणी में कौन कौन से लोग है ये वहां पे लिख करके दिया जाता है अब इस चीज का डिसीजन कैसे होगा कि रास्त्री अध्यक्ष कौन है और सिंबल किसका है तो ठीक इस तरीके से वहाँ पे लोगों को घुला के एलेक्षन कमीशन पूचता है जो पार्टी के फॉर्मेशन के टाइम पे यह यह ली जो इलेक्षन होता है उसमें जो पदाधिकारी होते वह जिसके फैवर में जाएंगे वह पार्टी का मालिक बंचाएगा बालोक सार के पास कि जो वैसाइसला होगा वो विधान सवाब होगा और इसलिए या तो इस्तीफा होगा या वहाँ पर बहुमत सिद्ध करने के लिए दूसरी पार्टी यदि बीजेपी कहती है कि हम बहुमत सिद्ध कर देंगे और जाके गवर्णर से कह दें कि अपना हमारा पास इतनी संख्य है शीवसेना के जो विधायक है विरोधी और इसलिए अभी सिंबल की बात तो बहुत बाद में आएगी रजजी इंद्रा गांदी के समय में जब भी उसके पार्टी टूटी थी आप सिक्सीज लाइन से दिया आप देखें तो ऐसा नहीं है पार्टी टूटते हैं और हो जाएं दूसरे चुराओं हो जाएं कितने हैं इसी इस्पिती आती रही है इसलिए फैसला विर्धायक यदि सदन में इसको गिरा देते हैं सरकार को उसके बाद तै हो जाएगा कि विरायक इसके साथ रहते हैं और अलुक सर फाइनल कांडाउन माले अब महराश कर जब यहां से वापस जाएंगे तो गवर्नर से टाइम लेंगे लेंगे और चिट्टी होगी उनके पास अब देखिए एक चीज तो मैं सफस्ट यहां पर कर दूँ जो कि एक जिम्मेदार विपक्ष के नाति महरास्ट के अंदर में जो उधल पुधल चल रही है और जो रा कि वर्ड हो रहे थे जहां तक बातया भाजपा का तौन इस चीत तरपर हम थोड़ा सा भी देखेंगे इंदिजार करेंगे क्योंकि इस तरह अभी स्थितीigraphy जहां तक मिलने जुलने की बात ant do it मैं आपको फिर से कहता हूं जो कि मिल्लें जुलने की जो बात है वो कि मिलन जुलना वहां पर जो हो रहा है यह बिल्कुल वही उसी चीज़ को समझने की बीजेपी अभी कोशिश कर रही है मिशा जी जो शिंदे ग्रूप उससे कोई बाचीत तो नहीं हुई ना आपकी आज बिधायक बिधायक से अगर कोई बिलता है तो अब दोस्ती के नाते करता है ठीक है संजे जी जवाब रहे विपक्ष के नाते में ध्यान दे रहे हैं बीजेपी वाले किसा आप क्या हो रहा ह है और कुछ नहीं है राजनितिक आज स्थिर्था है महाराष्ट में इसलिए विपक्स देख रहा है क्या हो रहा है कि संजे दिवेदी जी प्रेम कुमार जी आपके पास आता हूँ प्रेम कुमार जी यह जो इस्थिती है क्या यह सिर्फ देखने वाली है बीजेपी की कि विपक्स के रूप में देख रही है या फिर सत्ता सामने देखिए यह पूरा मामला जो ऐसा नहीं है कि शिवसेना से सब रूठ गए रूठ जाते तो मुंबई में भी रोध होता दीरे दीरे आपने देखा सूरत में कुछ इकटा हुए कुछ गो आटी में गए संक्या बढ़ती रही बुलाए जाते रहे यह और उसके बाद अब भी जो है सुरक्षा में रखा गया है वहाँ पत्रकार तक मिल नही ऑ视频 है कि इस लालच में है यह जब तक बात बनेगी नहीं और फ्लोर पर यह क्लियर हो सकता और कहीं क्लिए नहीं हो सकता और ह क्या हम यह देखेंगे जो कि वहां पर सरकार बन गई है या सरकार बनाने के लिए हम रूची रख रहे हैं ऐसा कुछ नहीं है मैं अभी भी कह रहा हूँ मैं अभी भी कह रहा हूँ जो असंतोस है जो भड़ा पड़ा है उसको आप बिल्कुल नहीं आप भावुक पर भावुक चिथिया लिख रहे है इसका मताइक करें मेसेज दे रहे हैं आदमी बेज रहे हैं लेकिन वहां का विधायक रिस्पॉंड नहीं कर रहा है आपको क्यों नहीं बात कर रहा है उद्धा ठाकरे से संजेदी वेदी जी रजज़जी अगर बात पूरी करने से तो तो मैं बोलूँगा वंदा मैं सांस हो जाता हूँ अब सब्सक्राइब नहीं निकला अभी तक बड़ी नहीं निकला अभी तक को यह नहीं नहीं निकला क्या अब भॉअटी मिल्हें पड़ें तो कोहार्टी में होगा क्या कोई जा के करिया कि बीदान समय जो जो है यहां की गॉार्टी लगवादा है पीजे ortी लगवा दी जाए तो जब तो वह बनाना जा रहा है और वह बागी नहीं ना सब्सक्राइब के लिए जब आप फोन भी कर रहे हैं आप भावू का पील कर रहे हैं अब इतके जो को हाटी जाएगा वह भावावज जाएगा उसी को देख रहे क्या है वूझ चाते हैं कि सरकार की और इंकी तो मझसुभाई वही है लेकिंगे आज हमारे शीशना की विधायक जो अगर गए है बौटी में अगर हम को प्रेम से बुला रहे तो बुला रहे हैं अगर चिप्षिया लिगने में क्या बुला रहे हैं लेकिन आप ऑसफल हो रहे हैं आप दस दिन से महाराष्ट के अंगर में सरकार अस्थिर है और जंका कितना प्रभावित हो रहे हैं इसको भी समझने के कोचिस करिए आप सरकार के अंगर में आपकी जिम्मेदारी ज्यादा हो जाती है हमारी जिन्मेदारी की हम जानते हैं लेकिंगे आप उतनी सोच रहे हैं कि बार बार आप यह सोच रहे हैं तो क्या है यह आप लोगों ने जिस तरह से फाइलों के उपर में साइन किया आज तो वड़ाजी पाल साब ने उस चीज़ को मंगाया भी है उस जिए क्यों इतनी क्यों इतनी जल्डी थी जो सारे फाइल के उपर में आप बिल्कुल आपने लोगों क्या क्या किया आपने 22 से 24 के बीच में आप लोगों ने फाइल के उपर है तो इस लिए यह समझना जंता चाह रही है यह जंता लूपी जर्माइब आपने पुलिस भैंज दिया तंगना रनाउट का आपने बुल्डोजर लगा के घर तुडवा दिया तीस साइस में लोगों को आप लोगों ने इन नोटिस तक नहीं दिया आप लोगों ने चिस तरह से शेंटार एजैसियों को वहां तर भुचिने हो जिस तरह से सरकारी धंत्रों को दुरूपियों किया वहां पड़ा करके बग की थोड़ी कमी है देश का सवाल में आप सभाएं आप सबका बहुत शुक्रिया मुंबाई, गोहाटी और दिल्ली तक जित्ता गट्टा करमता हमने समझने कुशिश करी सबी पार्टियों के लोग हमाए साथ थे, कानून के जानकार भी थे, क्या है, सरकार बनेगी, सरकार बचेगी, या सरकार जाएगी तीन विकल्प है, तीनों विकल्पों पर काम हो रहा है, महराश की बड़े निता दिल्ली में है, मुलाकात चल लई है, उद्धो ठागरे ने मिटिंग बुलाई है, NCP साथ खड़ी है, सोनिया गादी ने फोन पर बात करी है, और गोहाटी में विधायक अभी भी, देश का स बचर चुके उद्धो ठाकरे इस लड़ाई में अब कमजोर परते दिख रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि महाविकास गारी सरकार का का ताउंडाउन शुरू हो गया है, इस पूरी लणाई में अब बीजेपी भी एक्शन मोड में दिख रही है, बीजेपी के नेता और महराश की पूर्व सियम देवेन फणनविस दिल्ली पहुच चुके हैं, फणनविस अमिश्या और जेपी नड़ा से मुलाकात कर रहे हैं, दिल्ली में, माना जा रहा है कि इस मुलाकात में महराश में सरकार पर फाइनल फैसला लिया जा सकता है, ऐसी भी खबरे हैं कि फणनविस और शिंदे के बीच सरकार बनाने का फॉर्मूला लगभक्त है हो चुका है, जिसके तहट बिजेपी से 29 मंतरी और शिंदे कैम से 8 कैबनेट और 5 राज मंतरी बनाये जाने की चर्चा बहुत तेज है, उदर गौहाटी में क्या हो रहा है, गौहाटी में एकनाज शिंदे न का आएए कि वो अभी शिफसेना में ही, उद्धो ने विधायकों से मधभेद भूल कर सुलाय करने का एक न्यूता भी दिया है, आज देश का सवाल क्या है, यह महाराश्ट में उद्धो सरकार की उल्टी गिंठी शुरू हो चुकी है, उद्धो सरकार को अब अविश्वा पर आज हम अपने मेहमारों से बात करेंगे लेकिन आईए पहले आपको सुनवाते हैं इस सियासी संग्रान पर आज के बड़े बैयाद अपमें रहे हैं कि यह दो जाना रहे हैं सिर्घा जा रहे हैं ुश्चे अप्र आज की बात नहीं है प्रेइंगे चेसे जो भी उनका प्रपोजल हो आज का जो अपील उद्व जी ने किया है वो एक बड़े भाई के नाते किया है उद्व जी को यह जिम्मेदारी बाला साब ने दिए और एक बड़े भाई के आते, अगर आज उद्धव जी एक अपील कर रहे है, जो भी उनकी समस्या है, वो घर में होनी चाहिए, तो आगर उद्धव जी ने अपील किया है, तो आगर वो आ के एक बार उद्धव से बात कर सके तो खुछ थाल निकल सकता है, बड़ देमोक्रसी और रिस्ते, ये डायलोग से ही हरिकरते, डायलोग बंध होना, इससे कौन सा प्रश्ण इस देश में या दुनिया में छूता है, बताये सुछ, डायलोग is a must. कुछ भी करो, हम डरने वाले दुख में, चाहे मुझे यहां से गिरपता करके लेके जाएंगे, हाद दुसरे आस वात्तंतरा सा लड़ाएं, यह देशा में. वेट एन वाच की भूमिका में है, कल भी हमने स्पष्ट कर दिया, कि हमने इस परिस्तिती को पूरी तरह से ध्यान में रखते हुए, आने वागे दिनों में आवश्यक तब हमारी कोर टीम होगी, और कोर टीम में इस विशे पे चर्चा मंथन करते हुए, फिर हम निरने करे करेंगे, अभी कोई परिस्तिती में वेट एन वाच हम देख रहे हैं और परिस्तिती पे नजर लगाय हुए है, देश का सवाल में आज समझे कुशिश करेंगे कि क्या BJP के लिए बड़ा मौका है, देवेन फनननिस अगर मुंबई से दिल्ली आते हैं, हमिश्या से मिलते ह साथ में रहते हैं, उसके बाद JP नड़ा के घर जाते हैं, मिटिंग स्टार्ट हो जाती है, तो क्या कवायक शुरू हो गई है, जो ये मौका था, उसमें BJP आगे बढ़ गई है, अब तक शान्ती, शिंदे गुरूप क्या कहेगा, वहां के जो विधायक हैं ये भी खवर आ JP से हम से जुड़ेंगे, हमाई साथ एके मिश्रा जी भी है, पॉलिटिकल एनालिस्ट हमाई साथ है, प्रेम कुमार जी हमाई साथ इस्टूडियो में मौझूद है, साथी साथ आलोक मैतासर हम से जुड़ेंगे, और साथी साथ हमाई साथ केसी कौशिक जी भी होंगे, जो यानि कानूनी दाव पेज क्या हो सकता है वो भी को साथ ने एक वरिष वकिल चल ले हैं और अब अध्यर्ष क्या पहुंच गए तो बहुत जादा दिन है नहीं अब तो बीजेपी फ्रेंट फुट पे नहीं की बताते हूं आप से बस परश्ड्रोप से कि भांकुट पो रहा है वेख पुट पाइंब लेना देना नहीं होता है समीधान जो कहता है समीधान कि साथ बलबदोर कानून बना है तो आप जैसे आप महराश हैं जैसे आप मत प्रदेश में खरनाटक में स्टीपाद दिला के सरकार बना ली दर्वेदर कानून का ब्रोथ किया लेकिन अब तूठट अगर हमें सिवसेना को तोड़ना है तो तूठट मजार्टी के अवस्टता क्यों अवस्टता पड़ेगी मैं भी बताते हैं मांको चूंकि अगर यह समय सतार के मिश्रा सावे स्टूडियो में आ रहा हो आपके पास सर्थ मिश्रा जी अब तो बिल्कुल क्लियाइटी है अब तो कुछ बजा नहीं अब तो अगर मुलाकात हो रही है अमिश्या जी से मैं जेट मलानी जी यानि वका जहां तक बात है जो कि यह सरकार जब फांडेट फांडेशन हुई थी जब इस सरकार की महागारी सरकार की इसका भविश्य उसी दिन तय हो गया था जो आज जो परिस्थिती यह महारास्ट के अंदर में है इतनी उथल पुथल और इतनी जो उठापटक हो रही है यह स्थि जिदी होता है और बिल्कुल जंता में जो औसंतोस की भावना थी यह आज बिल्कुल उजागर हो गई है महारास्ट के अंदर में इसमें 20 में रोखूंगा आपको मेरा अपना मानना है विधायक जब चुना जाता है तो जो वोट परता है वो सिंबल पर वोट परता है जंता की भावना से खेलना क्या जंता को इसी अपक्षा के साथ आपने जंता में चुन करके आपको भेजा था जो कि उनको एक ऑश्ठीर सरकार चाहिए आप क्या दिखाना चाहते हैं आप संजेराओं का बयान अगर देखिए उन बयान में क्या कह रहा है जो कि बंदूग स बंदूग टकलायगा तलवार से खलाइजी नहीं कि यह दिखाता है मैं विए प्रत्रुप्रां से तेक्ट आप्ट यह इसको भूल में पूरे देश को घ्यान देने कियां आपको जवस्थी का हम दे रहे हैं प्यार में देटा राजिय स्ट्रव दिए आप कि इतना वड़ा प्रवक्ता हूं वो छोड़िये नहीं दिवेदी जी दमकी क्यों दी जाने नहीं पूस करें नहीं कि भूले लगते मिस्राजी दिशमें हुपरना इपनी प्रवागां के लिए पर शेज करने हैं अमने आपको दोड़िया AAA गाना जुड़ कर दिया जैब तकalgल भी है यह tu I am अब तक आप सरकार नहीं पोड़ सकते हैं, मैं इसलिए बार बार कर रहा हुआ हमाई सरकार सुरक्टीत है, हमाई सरकार के लिए सरकार के लिए जारा, इसके बात अब आपको मौका साथ सुप्रिम कोड जो गही जब आख पूरे पुरे पिदायगे, पचाछ विदायगे, गए जब विधायक आपके पास है संख्या के पास है आप गवर्नर के पास जाते हैं देखिए जाए आप इस पीकर आई यह पर यहां पर करना चाहूंगा जो कि यह जो कह रहें सुप्रीम कोट क्यों गए सुप्रीम कोट हम नहीं गए एकनाथ सिंदे साहब गए और यह पार् भार भार भूल को धंकी दे रहे हैं देखिए देश में आजगता कि आपको ने पैदा कर रखी है मैं एक चीज़ आपको पता देता हूँ एक मेट बड़ी खबर आ रही है इस वक्ती बड़ी खबर आपको बता दे महराश्ट को लेकर बीजेपी एक्टिव बोट में आ विट मलानी साथ ने हमारे दो वरिस संबादाता हम से जुड़ा है मुंबई से विशेप और दिल्ली से संजे सीधे संजे कर रूख करते हैं संजे मुलाकात कहां तक हुई सरकार की बात कहां तक पहुची संजे देखे अभी अभी देवेंदरा फणनवीस यहां से जेपी नट्ड़ा के यहां से बेटा करके निकले हैं लगबक आते गंटे से जादा की मुलाकात हुई देवेंदर फणनवीस दिल्ली आ करके केंजी ग्रामंतरी अमीशा से मिटिंग की थी अमिच्छा और देवेंद्र फर्णविस के बीच लगबग एक गंटे से ज़्यादा लगबग चर्चा हुई है इसी मुद्धे पर चर्चा हुई कि आकिर बाराश पिदाज सुभा में किस तरह के रंडिती अपनाएगी बीजेपी संजे अभी कहा है अभी देवेंद्र फर्णविस कहा पर है किस से मिलने जा रहे हैं वापसी की फ्लाइट कब की है मुंबाई की और प्लान क्या है बीजेपी का पता ही संजे देखे देवेंद्र फर्णों इसको चार्टर प्लेन से आए और यहां से जेपी नड्डा के गर से निकल के मिलके निकल के गवर अमारे अमारे जो सुत्र बता रहे हैं वो यह बता रहे हैं कि इस समय उनकी मिटिंग हरी सालवे से होनी है क्योंकि कानूनी मुद्दों पर कुछ बात्चीत होनी है क्योंकि विदान सबा में जो भी कुछ होगा ट्रस्ट वोट के समय में लेकिन आखिर कार तो बाल आएगी कोर्ट में ही वहां क्या हल चले यूट्यूब के जड़िए लोगों से बुजित किया तो इसके बाद उन्मर ब्राज अस्ताथ पार रोका था लेकि जैसे देखे लगाता दिन धलता जा रहा है दिन निकलता जा रहा है वैसे विसे उचना के लिए मुस्वत भड़ी हुती जा रही है उद्वत खड़ी हु संजे आपके पास वापस आऊंगा संजे फॉर्मूला बताईए सरकार का क्या है शिंदे गुरुप को क्या मिलेगा मुखमंती दिवेंदी होंगे सरकार का गठन कब होगा संजे देखी लगता यही है कि अगले दो से तीन गी दिन काफी इंपोर्टन होंगे अगले 48 से बहुततर गंटों में महराश की राजनिती की सब्सारी सच्चा ही सामने आ जाएगी कहा यही जा रहा है कि राज जपाल अब कभी भी विदान सबाब बुला सकते हैं क्योंकि वहाँ पर ट्रस्ट वोट की मांग मनसे उटा सकती है जो राज ठाकरे की पार्टी है जो कहा जा रहा है कि शीव सेना का जो बागी गुटे वो मनसे में शामिल हो सकता है या मनसे में देखे तो आज उद्धो ठाकरे सरकार के पास नंबर नहीं है जमिन खिसक चुकी पूरी तरह से उद्धो ठाकरे की सरकार यानि की कभी भी गिर सकती है जिस दिन भी ट्रस्ट रोट होगा यहीं माना जा रहा है अभी तक यह हो रहा था फ्लोर आफ दा हाउस चलेंगे समझेंगे बार बार संजे राउत कह रहे थे आईए ना शक्ति प्रडिक्शन करिए लेकिन आप कह रहे हैं कि स्टीफा दे देंगे तो क्या आज उद्धो ठाकरे स्वैम हार माल लेंगे किसाब आप कुछ नहीं हो सकता बयान भी सामने इस्टेट्मेंट सामने आया वागी विधाकरों के लिए कि आप आईए और यहां पर हमांके सामने बात करते हैं वह उन्होंने एक मन बना लिया है कि संजे दिवेदी की पास चलेंगे उससे पहले हमाई साथ केसी कौशिक जी भी है सीनियर एडूकेट है कौशिक जी यह जो घटना करम चला है एक तरफ तो राजनीच चल लई है एक तरफ फ्लोर आफ दा हाउस है एक तरफ कोट है जो मर्जर है एंटी डिफेक्शन कानून है माराश्ट वाले केस में खास तौर से शिफसेना वाले केस में जहां लगबग 40 विदायक बहाटी में कोशिक जी देखे देखे यह जो है ना इनका जो केस है वह बेसिकली पैरा टू ए टू वाट वाट वान में आता है कि इन्होंने अपने एट और कंडेक्श से सुप्रीम कोट जो कहता है कि आपने केस है सो इच्छा से आप अपनी मेंबर्शिप छोड़ते हैं तो वह कर सकत हैं अप उसको प्रतक चुरूप से कर सकते हैं यह चारों कंडिशन्स में आप जो हैना अस्वेच्छ से आपकी मेंबर्शिप छोड़ना माना जाता है अब यह बात आती है कि उसमें उसमें पहरा फोर में एक्जिंशन दिया है कि यदि आप उसे ईक्जिंशन में आते हैं पेराफोर ये कहता है कि यदि किसी पार्टी का वर्टीकल डिविजन हुआ हो और तू थर्ड उसके एमेलेज जो हैं वो उसके लिए एगरी किये हो और वो कर नए किसी दूसरी पार्टी में शामिल होते हैं तो उन पे पेराटू अपलाई नहीं होता है आज की डेट में ये जो बागी एमेलेज हैं इन पे पेराटू अपलाई होता है ये ये नहीं कह सकते हैं कि हम पेराटू से बाहर हैं ऐसा ये कानून कहता है ये चीज़ और आपसे समझना चाते हैं ये जो मर्जर वाला फॉमूला है किसी दूसरी पार्टी में मर्च कर सकते हैं और एक तरफ श करें मर्ज करना चाहते हैं एक तरफ ये कंफरेंटेशन है कि साब आयोक्त है आद दीजे नंबर डाउन हो जाएगा और तीसरा एक और विकल्पसर जो सामने आ गया है वो ये भी आ करेंगे क्या है कि साब अगर फ्लोर ऑफ दा हाउस आप जाते हैं तो बीजेपी भी है एमनेस भी है वो कहने साब मर्ज नहीं करेंगे क्या हम अपना एक गुड़ बना सकते हैं क्योंकि पार्टी कह रही है कि शिंदे ग्रूप कह रहा है कि साब असली शिफसेना तो हम है इन तीन विच्टेशन में कानून क्या कहता है देखे हम को समझना चाहिए जहांता सिंबल का सवाल है सिंबल को सिंबल के बारे में ना स्पीकर को अधिकार है ना मानिय राजपाल को अधिकार है ना चीफ मिरिस्टर को अधिकार है वो जो अधिकार है वो चुनाव आयोग क के सामने जाते हैं जिसाम असली सिवसायन हम है तो वो उनके उनकी पेटिशन पे दूसरे ग्रूप को नोटिस देंगे दौनों पार्टी को सुनने के बाद चुनाव आयोग उसके फैसला करेगी सिंबल सिंबल जो है वो उदाव ठाकरे के पास रहना चाहिए या इन बाइद क इनके पास रहना चाहिए यह यह फ्लोर में डिसाइड नहीं हो सकता है हमाई साथ सच्छे दिवेदी जी उनके पास आऊंगा लेकिन उस्से पहले शाम रावत जी भी हमाई साथ है शाम रावत जी यह जो घटना करम है और जो मेरे सम्वादाता बता रहे है वो साफ कह रहे कि उसके पास ठीपे होंगे अब तो यह सुत्रों से आपको ख़वत बिली है और जहां तक अभी पुड़े दिल पहले आपके चात्रम पे अपनी नेजा सुप्रिया सुरिच से बताया था कि आपको जी ने फिर एक बार सब्सक्राइकों से वाक्ता करने के गोहार लगाई ह अब हमाद के बार सब्सक्राइब अब कुछ बचा नहीं है बहुत ज्यादा करने के लिए क्योंकि अब बीजेपी सामने है महें जय्ट मनानी सहाव है कानून बता देंगे देवेंस साहब है लोग एई कह रहे हैं और सारी मीटिंग शुरू हो गई है चार्टेट प्रेंड खड़ा है अगली लांडिंग मुंबई में देखे कयास लगाने की जो बात है वो बात दूसरी है मैं बात ये करता हूँ कि बाई बीजेपी ने या मनसे ने ये तो बोला नहीं प्रस्ता और रखा नहीं कि हम सरकार बनाएंगे दिल्ली मिलने के लिए कोई आता है तो उनका हे खर्षेर करें अदेगा तो उनका हूँ तो तुम आघ माराश ने राजवीट का पतल है और आप कह रहे है कि साथ यूई मिलने आघाए नहीं मालूं जो लेंगा पिशाजी दिल्कुल लेंगा प्रस्तिध कर नहीं मानूंगा तैंको अन् प्रण्ट फूट पे खेल रही है बीजेपी बीजेपी अब तक चुप थी लार टपक रही थी चुपा रही थी अब जो है खुल करके सामने है लेकिन फिर भी अब तक मूफ्स में वो सामने नहीं दीख रही है बीजेपी जी पता रही है यहां पर जिस तरह से महरास्ट में उधल पुथल चल रही है उसी नाते या भी मिलना जुलना जो हो रहा है बिल्कुल आप उसी परपेच्छ में देखें लट्डू का ओडर दिया कि नहीं दिया कि पेकुल साफ बताइए तो बिकुल इदर गुमाई क्या फाइदा है बारास बड़ा स्टेट और आपको मिलाएं यहां पताई लट्डू का ओडर दिया कि नहीं दिया देखिए मैं आदर भी मैं हमेशा से ही यह पार्टी लटू खिलाने वाली पार्टी रही है और निस्चित तोर पर हम पार्टी बिल्कुल जो है सब्सक्राइब लेकिन एक चीज में जरूर कहोंगा जो एक जिम्मेदार विपक्स के नाते हारास्त के अंदर पहले मातम मनाने की द्यारी करिए एक बार एंसीपी संतोज यह वाई साथे पेंडू कर संतोज जी देखिए मिठाई के ओडर सिया हो गए पावार साब खड़े नाते हैं तो पिछर क्लियर हो रही है जो धुनला पंथा जो परदा था वो धीरे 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 अट रहा है अब क्या बचा है अब क्या बचा है अब तो सरदार कर लाई है अलोक सर जा करके अपने पाले में फिर से आ जाते है तो अभी भारती जल्टा पार्टी वैधानिक रूप से चुकि अभी सुप्रिम कोड तक भी मामला पहुचा हुआ है और इसके बाद भी जाएगा ये पक्का मानिए ये कहानी यहां कतब नहीं होगी लेकिन ये है कि सब लोग आप और हम चर्चा करें पुरी तैयारी हो रही है वो गोश्णा जब तक नहीं होती उसको उस तरह से करके वो दलबदल कारूल आजाएगे ये जिश्चित रूप से तैयारी है और उसके बाद अब खाली ठाकरे जी की स्तीफा दे या जितना ज़्यादा बेज जती करा ले कि वो उद्दाव ठाकरे और आदित ठाकरे का भवी शिचोपट होता है संजेद दिवेदी जी एक पर जवाप देरीजे संजेद दिवेदी शिफसेना क्या पवार साब का भी कोई नहीं स्वार्थ है कि शिफसेना नीचे चली जाए NCP उपर आजाए कॉंग्रेस उनके साथ आजाए संजेद दिवेदी जी ऎलवाई जो है वो नंबर गेंदी है जिसके पास नंबर है वो सरकार बनाएगा अब शाट आँ इसमें इसमें संजेद जी मेरा एक सवार है आप से संजेद जी एक छोटा सवाल ले लेए सर एक छोटा सवाल जो विदायक मनाने भी कहेदे शिव सेना की तरफ से वो भी गोहटी में रुख गए कुछ चेंज होता तो हम सवाल तो सुन लिजे संजे जी मेरा सवाल सुन लिए प्लीज जो भावु का पील आपने करी पावार साथ खड़े हुए सुप्रिया ताई बोल नहीं है सुनिया गांजी ने फोन किया कुछ एक् पर फफड़ा रहे हैं जानते हैं पर हम्डिक फाइदा नहीं हो रहा है ना संजे जी हमारे संवाजाता के रेक के बाद इस्तीफा है आप बिल्कुल ठोक के कहिए नहीं होगा मैं उसको इप्रेकिंग चलाओंगा लिए कैबनेट के बाद पीर नहीं होगा सरकार बसेगी सरकार चलेगी अगले तुनाओं पर चली सरकार आप कैसी बात कर रहे हैं संजे जी किस बाद में जी रहे हैं संख्या है आपके पास सोला की जहां तक बात कर रहे हैं उसमें मता चला एक और जागर के अरे जो मनाने जाता है वह वहीं मिल जाता है आप एक आपको बिल्कुल स्विकार करनी पड़ेगी जिस तरह से आप लोगों में खेल खेला है यह बिधायकों में भी ऑसंतोस है जंता में ऑसंतोस है यह बिल्कुल साफ हो चुकी है इसलिए अब आप अपने आपका प्रेम कुबार जी यह जो विपक्स था हाला कि अभी तक साथ खड़ा है हम देख रहें इंसीपी कॉंग्रेस सब साथ में कड़ें लेकिन इस राजनितिक लडाई में शिंदे ग्रूप और बीजेपी ग्रूप कहीं आगे लिख रहा है महाविकास अगारी से प्रेम कुमार जी अभी गाड़ी कहां बढ़ी है आप कह रहें कि आ सुत्र अरे पूरा मीडिया देश की एक्सपोज हो गई उद्दो सरकार के स्तिफा लेते लेते आज तक भी उस्तिपा हुआ आज भी मैं कह रहा हूं रहा जड़ी बाजिक अब आपने एक सवाल उठाए दस सकेंड़े दीजिए खुद एंसीपी ने का एंसीपी के दो प्र संतोज जी आपको आवाज मिले ही मेरी अलो आपका आवाज आ रहे है बेलकुल साफ आवाज आ रही बुलंद आवाज आ रही है यह जो तत्थ है कि उद्दो ठाकरे स्तीफा देना चाहते थे पवार साब ने रोका कि आप इस्तीफा मत दीजे हम लड़ाई लडएंगे उस देखिए पवार साफ ने स्तीफा देने के लिए स्तीफा मतलब अभी जो ये पुरा घर पोड़के जो गवाटी पहे है उद्दव जी साफ के पास जो अविश्वास इन लोगों ने दिखा के शिवसेने का एक गुड़ जो अभी गवाटी में जाके बैटा रहा है ये काना ऑनको आज अगर कोई मुख्यो मंत्री मुझे बुलिये ये सब घटा होने के बाद तुरण जो वर्षा भगला खाली करने वाला है महारास्ता में बुले देश में बुले या पहलता मुख्यो मंत्री रहेगा उनको कुछ सत्था के लालीज में ये सब उनों ने बहुता अगर सामने आती तो अलग बात आई कोशिश है उद्द्व थाकरे उनका परिवार कोशिश कर रहा है कि विधायक वापस लोट आए लेकिन अब तक नहीं लोटे ठीक है मैं मीडिया को देश की मीडिया पर जब मैं कुछ बोलता हूं तो आप परसनली इमोशनल मत हो यह एक बड़ा सवाल है यह आज की भी बात मैं लॉजिकल बोल रहा हूं आप कहरें कि उद्दव ठाकरे ने भावुक अपील की है अभी उस अपील को अमल में आने का उसका असर पढ़ने का अगरे बाता है इस साल से अवाले से गलत करने की जो नौबत आई है अब पर फिर यह गलत प्लांट की जा रहे है भावुक भारतिये जनता पार्टी की सरकार बनाने के लिए मीडिया अधीर है पहले दिन से अधीर है और अग्वावुक अपील कैसे कर रहे हैं दो दिन पहले तक तो बोल रहे हैं कि महारास में आके दिखाए यह सरकार थी अब भावुक अपील कर रहे हैं प्रस्टाचार की सीमा को पार करके आज देख लीजें इस अधीर बना लीजें न पहुत थे तो जो भी बोल्री पर रहे हैं जिसको जिसकी सरकार रहे हैं वो सरकार बचा ले वो सरकार बचा ले यह लोग तंत्र हैं अपर इस वार शाय ओड़ी लोग तो जाइए पर शाय जी शियान रावज कुछ करें श्याम जी तर्म आराश की जंता देख रही है कि बार बार बीजीपी ने महाराश में चार्श थे अधिया एंडिवेश्टाय श्याम शाय मेरा एक सवाल है आपसे सर एंसीपी इंटैक्ट है कॉंग्रेस पार्टी पर सबसे जादा बादल थे लोग कहते थे कॉंग्रेस तूट जाएगी कोई नेता ऐसा नहीं है जो बचा पाए ऐसा नहीं हुआ अब एंसीपी में मैं यह सवाल मुझे दिवेदी इससे पूछना चाहिए लेकिन मैं चाहता हूँगी क्रॉस कॉशनिंग आपसे भी हो क्योंकि आप अलाइस पार्टन रहे हैं इसमें कहने में कोई हर्स नहीं होगा उद्धो ठाकरे बले ही मुखमंत्री है लेकिन सुपर पावर पावार साब इसको कहने मुझे कोई हर्स नहीं है लेकिन अगर आज सरकार गिरती है अब मेरी सवाल तो पूरा हो जानी है मैं करो अगर इस सरकार जाती है तो एक तो आरूप लगेगा कि उद्धो ठाकरे साब अपनी पार्टी को विधायकों को नहीं बचा पाए लेकिन एक कुश्चन मार्क पावार साब की भी पॉलिटिक्स पर लगेगा कि वो सरकार नहीं बचा पाए रहते रहते हैं। लड़ते आएं दर्टे रहेंगे जवाब दे लिए करें जंता के पास जाएंगे ला क्या दिक्क्त है आप देखिए उद्दो ठाकरे भी निकल गए है रैलीज कर रहे हैं उसके बाद आदेप ठाकरे भी रैलीज कर रहे हैं बदाइए मैं यह बोल रहा हूँ कि आज बुजेपी का कोई आदमी वाश्रूम जाता है तो महागाडी सरकार हिल जाती है कि हमारे खिलाफ साजिश हो रही है और फिर से जाना है तो सारे कैडिनेट को इस्तिफा देके चुनाओं में जाएंगे कि सरकार बचाएंगे अजाए जवाब को ले लिए दो दिन पहले जुनकी दे रहा है तो एक बाशल जवाब ले ते आप की सचायी सामने हैं आप वर्शा बंगला आप छोड़ रहे हैं सरकार कैसे बचेगी कभी धंकी दे रहे हैं कभी अनुवे कर रहे हैं कभी बीवे कर रहे हैं कभी इस्तिवा की बाते आ रहे हैं और अब प्रिसीजन नीचे क्या करेंगे आपके पास आप्शन तीन है सरकार बचाएंगे या चुनाओं में जाएंगे डिक्लेयर करिये सरकार बचाएंगे आप तो सरकार भी नहीं बचा पार रहे हैं ना पिछले दस दिनों सारी कारवाई ठाप पड़ी है आप बोलना हमारे पास निकल कर जो कानूनी दाव पेच है एक बार फिर से समझने कोशिश करेंगे जो लगता है राजगीतिक बहस बहुत देर चलिए एक एक बार केसी कोशिक जी का फिर से रुख करेंगे आप लोगत द्यान से सुनिएगा चुकि राजनी जो इस समय चल लई है उससे संख्या बल पर नहीं चलेगी कानून उस पे कहीं न कहीं बैरिकेट है और वो बैरिकेट पार करना पड़ेगा उसको समझने के लिए कोशिक के पास चलेंगे कोशिक जी यह तो राजनितिक बैस है सरकार रहेगी जाएगी विदायक कहा जाएंगे कहा आएंगे इसका निसकर्स क्या होगा क्या ये एक लंबी कोट की और एलेक्शन कमिशन की लडाई में मामला फसता हुआ दिख रहा है देखें ये मामला तो कल ही फस गया था जब सरवोच नेयालने ने ये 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 कह दिया कि डिप्टी स्पीकर को जो समय साड़े पांच बजे थक था वो समय बारे जोलाई तक है तो हमको सब को सोच लेना चाहिए जब ये इंटर्वेनी पिरेड मिल गया तो इसमें प्रॉलम तो आएगी ये लडाई कभी खतम नहीं होगी ये लडाई दुबारा सुप्रीम कोट आएगी ये ऐसा मेरा मानना है चुकि यह जो यहां तर सिंबल का सवाल है सिंबल जाएग चुनाव आयोक के पास चुनाव आयोक से जो पार्टी संतुस नहीं होगी वो फिर सुप्रीम कोट आएगी कोशी चीज़ मेरा एक चोटा सा सवाल है आपसे से दो चीज़े हैं क्योंकि किसी भी पार्टी का जो समविधान होता है वही मूलभूत आधार होता है एलेक्शन कमिशन के पास वो जमा भी होता है विधाईकों के संख्या आज की डेट में अगर हम मान के चले हैं तो वो श देखें जहां तक आपने बहुत सही सही विशलेशन किया है कि जब चुनावयाविक के सामने जब तत्त रखे जाते हैं खाली विधायक आपके किदहने इस पर फैसला नहीं होता है जो परिटिकल स्ट्रक्चर है पार्टी का परटी जो बाइलोज है उसके साफ से मैजर्ट अखलेश यादव के पक्ष में दियाता चुनावयाविक ने तो हमें समझना चाहिए कि ओर आल है जी हम देखें तो ओर आल जो है जो सिवसेना का जो बाइलोज हमारे सामने सारे सामसार पूरे उपस्त नहीं है लेकिन जितना पता है उसके हिसाफ से कैडर बेस पार्टी है कैडर बेस पार्टी पे मैज़ोर्टी आज की डेर पे उदाव ठाकरे का लगता है यह जो बाकी विदायक है यह इसा नहीं लग रहा कि इनका बाकी कैडर पे भी कंट्रोल है यदि ऐसी स्थीति रहती है तो चांसि इसके जादा है कि चुनाव आयोग जो है वो सिंबल उद वो इनको नहीं करना चाहता था देखिए बिधायक क्या है सरक्यार क्या है वो अलग है पार्टी का जब वो इस चीज का डिसीजन कैसे होगा कि रास्त्री अध्यक्ष कौन है और सिंबल किसका है तो ठीक इसी तरीके से वहाँ पे लोगों को गुला के इलेक्शन कमीशन पूछता है जो पार्टी के फॉर्मेशन के टाइम पे या यरली जो इलेक्शन होता है उसमें जो पदाधिका होते हैं वो जिसके फेवर में जाएंगे वो पार्टी का मालिक बन जाएगा अलोक सार के पास चलेंगे अलोक सार सब कुछ तो अब दिल्ली आ गया है और जब आमीश शाह जी से और नडड़ा साफ से मुलाकात हो गई है तो हम लोग काउंड़ाउन माल लें बहुत 24-24 गं देंगे और जाके गवर्णर से कह दें कि अपना हमारा पास इतनी संख्या है शीर सेना के जो विधायक है विरोधी और इसलिए अभी सिंबल की बात तो बहुत बात में आएगी रज़त जी इंद्रा गांदी के समय में जब भी उस तब एक पार्टी टूटी थी आप सिक्स देते हैं सरकार को उसके बाद सै हो जाएगा कि विधायक इसके साथ रहते हैं और अलोग सर फाइनल कांडाउन मान ले अब महराज कर शुरू हो गया है मुझे तो लगता है कि बिल्कुल अगले दो तीन दिनों में ही यह हो सकता उसकी प्रभूया कर दो जो की एक जिमेदार विपक्ष के नाति महरास्ट के अंदर में जो उधल पुधल चल रही है और जो राजनती को उठा पर डग चल रही है यहाँ पर सारे प्रभुध्य पैनल में बैठे हुए हैं मैं उनसे ज़रूर कहना चाहूँगा जो कि इस तरह की स्थिती नहीं होनी चाहिए थी क्योंकि एक पार्टी के अंदर में एक बिधायकों का जो औसंतोस था वो बिल्कुल नजर आ रहा था जूकि जनता में भी इस तरह के औसंतोस बिल्कुल फोरवार्ड हो रहे थे जहां तक बात है भाजपा का तो निस्ची तरपर हम थोड़ा सा भी देखेंगे इंदिजार करेंगे क्योंकि इस तरह कि अभी स्थिती जहां तक मिलने जुलने की बात है तो एक मैं आपको फिर से कहता हूं जो कि मिलने जुलने की जो बात है वो जिम्मेदार विपक्ष के नाते मिलना जुलना वहां पर जो हो रहा है यह बिल्कुल वही उसी चीज़ को संजे दिवेदी जी कहरें साथ विपक्ष की तरह हम देख रहे हैं क्या हो रहा है कि साथ जो राजनितिक समी कराना उसको समझने की बीजेपी अभी कोशिश कर रही है मिशा जी जो शिंदे ग्रूपे उससे कोई बाचीत तो नहीं हुई ना आपकी आज बिधायक से अगर कोई मिलता है तो दोस्ती के नाते में ध्यान दे रहे हैं बीजेपी वाले कि साथ क्या हो रहा है और कुछ नहीं है राजनितिक आज सिर्ता है माराश में इसलिए विपक् प्रेम कुमार जी आपके पास आता हूँ यह जो स्थिती है क्या यह सिर्थ देखने वाली है बीजेपी की कि विपक्ष के रूप में देख रही है या फिर सत्ता सामने है देखिए यह पूरा मामला जो ऐसा नहीं है कि शिवसेना से सब रूठ गए रूठ जाते तो मुंब में भी रोध होता दीरे दीरे आपने देखा सूरत में कुछ इकटा हुए कुछ गो आटी में गए संक्या बढ़ती रही बुलाए जाते रहे यह और उसके बाद अब भी जो है सुरक्षा में रखा गया है वहां पत्रकार तक मिल नहीं पाए सारे बिधायकों से वह आते थ क्लियर नहीं होगा तब तक बात बनेगी नहीं और फ्लोर पर यह क्लियर हो सकता और कहीं क्लियर नहीं हो सकता और अगर आप कहरें कि मिल लिए जेपी नड़ा से तो सरकार बचा ले एक मिलना चुनावती है कि शूशे ना सरकार बचा ले क्या हम ये देखेंगे जो कि वहाँ पर सरकार बन गई या सरकार बनाने के लिए हम रूची रख रहे हैं ऐसा कुछ नहीं है मैं अभी भी कह रहा हूँ मैं अभी भी क्या रहा हूँ कि आप अपने विधायकों को जो असंतोस है जो भड़ा पड़ा है उसको आप बिल्कुल ने आप भावुक पर भावुक चिथिया लिए लेकिन वहां का विधायक रिस्पॉंड नहीं कर रहा है आपको कियो नहीं बात कर रहा है सथाखरें सञेदी वेदी जी जी अगर बात पूरी करने से तो तो मैं बोलूँ गावंदा मैं शांथ हो जाता हूँ उभी में नीकला खुकिकर पिर्मागी अब द्रजच निनिकला आप क्या अब को उगरी पोलहाए को हो गाली होगा और खुकिकर आहिए तो इसकी वह बना तो खुल है यहाँ थाय महा turbo 3 इसमाने नहीं जाएं पर्टित निहीं को सब्सक्राइब भागी नहीं ना जिए अने महराश की बात है आपने थी में रखाये बिजाएकों को आखेंगा राज़ा जी नोटेस्ट गौहाटी में बुलाई ए मुंबई तो मनाने के लिए जब आप फोन भी कर रहे हैं चिट्टी दिक लिख रहे हैं आप भावु का पील कर रहे हैं आप मैंसे को चले जाएंगा जो को जाएगा जाएक इस दोर से पैट की देख रहे हैं अच्तिर्ता खुद प्धबारे सर्म और यह काबिच करें इनकी तो मझसुम होई है लेकि आज हमारे विद्व शीषना के विधायक जो अगर गए है बॉटी में अगर हम को प्रेम से बुला रहे तो बुला रहे हैं आज कित्षिया लिगने में क्या बुला रहे हैं लेकिन आप उस्फल हो रहे हैं आप दस दिन से महाराष्ट के अंगर में सरकार और जंका कितना प्रभावित हो रहे हैं इसको भी समझने की कोचित करिए आप सरकार के अंगर में आपकी जीमेदारी ज्यादा हो जाती है हमारी जिन्दारी जानते हैं लेकिंगे आप उतनी सोच रहे हैं कि बार बार आप यह सोच रहे हैं तो क्या है यह आप लोगों ने जिस तरह से फाइलों के उपर में साइन किया आज तो वणाजी पाल साब ने उस चीज को मंगाया भी है उस जो इतनी जल्डी थी जो सारे पाल के उपर में आप बिल्कुल आपने लुगों ने साइब क्या क्या किया आपने 22 से 24 के बीच में आप लोगों ने फाइल के उपर ने तो इस लिए यह समझना जंता चाह रही है यह जंता आप लोगों ने नोटिस तक नहीं दिया आप लोगों ने जिस तरह से सरकारी तंत्रों को दूप्यों किया वहां पर वाजा करके वक्त की थोड़ी कमी है देश का सवाल में आप सभाएं आप सबका पहुश शुक्रिया मुंबई गोहाटी और दिल्ली तक जित्ता गट्ला करमता हमने समझने कुशिश करी सभी पार्टियों के लोग हमाए साथ थे कानून के जानकार भी थे क्या है सरकार बनेगी सरकार बचेगी या सरकार जाएगी तीन विकल्प हैं तीनों विकल्पों पर काम हो रहा है महाराश की बड़े निता दिल्ली में है अब दिल्ली पहुच गई है नमबर गेब में पिछर चुके उद्धाव ठाकरे इस लड़ाई में आप कमजोर पड़ते दिख रहे हैं ऐसा लग रहा है कि महाविकास गाड़ी सरकार का ताउंडाउन शुरू हो गया है इस पूरी लणाई में अब बीजेपी भी एक्शन मोड में दिख रही है बीजेपी के नेता और महाराश की पूर्व सियम देवेन फंदन्विस दिल्ली पहुच चुके हैं फंदन्विस अमिश्या और जेपी नड़ा से मुलाकात करने हैं दिल्ली में माना जा रहा है कि इस मुलाकात में महाराश में सरकार पर फाइनल फैसला लिया जा सकता है ऐसी भी खबरे हैं कि फंदन्विस और शिंदे के बीच सरकार बनाने का फॉर्मूला लगभखत है हो चुका है जिसके तहट बीजेपी से 29 मंतरी और शिंदे कैम्ट से 8 कैबनेट और 5 राज मंतरी बनाये जाने की चर्चा बहुत तेज है उदर गौाटी में क्या हो रहा है? गौाटी में एकनाज शिंदे ने कहा है कि वो शिफसेना और बाला साहिब के हिंदुत को आगे लेकर चलेंगे और जल्द ही मुंबई भी जाएंगे इसी बीच उदर ठाकरे ने एक बार फिर बागी विधायकों को चिठी लिखकर भावुक अपील की है उदर ने बागी विधायकों से कहा है कि वो अभी शिफसेना में ही है उदर ने विधायकों से मदबेद भूल कर सुला करने का एक नियोता भी दिया है आज देश का सवाल क्या है? देश का सवाल है क्या महाराश में उद्धो सरकार की उल्टी गिंती शुरू हो चुकी है? उद्धो सरकार को अब अविश्वास प्रस्ताओं की अगनी परिक्षा से गुजरना होगा? क्या शिंदे गुट ने विजेपी के साथ मिलकर महाराश में नई सरकार बना पाईगी, क्या फर्णनवीस और शिंदे की बीच सरकार बनाने का फॉर्मूला फार्मूला हो गया है। इन सारे सवालों पर आज हम अपने महमारों से बात करेंगे, लेकिन आईए, पहले आपको सुनवाते हैं इस सियासी संग्रान पर आज के बड़े बैया है। सार आप राजय पाईगे। अगर उद्धव जी ने अपील किया है, तो अगर वो आके एक बार उद्धव जी से बात कर सके तो कुछ हल निकल सकता है, बड़ देमोक्रसी और रिष्टे यह सिर्व डायलोग से ही हर करते हैं। डायलोग बंध होना, इससे कौन सा प्रश्ण है इस देश में या दुनिया में चूटा है बताएं। हम डरने वाले दुख में हैं। चाहे मुझे यहां से गिरप्ता करके लेके जाएं। हाँ दुसरे स्वात्वंत्राचा लड़ाएं। यह देशा में। वाच की भूमिका में है, कल भी हमने स्पष्ट कर दिया, कि हमने इस परिस्तिती को पूरी तर से ध्यान में रखते हुए, आने वागे दिनों में आवश्यक तब हमारी कोर टीम होगी, और कोर टीम में इस विशे पे चर्चा मंथन करते हुए, फिर हम निरने करेंगे, अभ मौका है, देवेन फनननिस अगर मुंबई से दिल्ली आते हैं, हमिश्या से मिलते हैं, महीर जेट मलानी साथ मे रहते हैं, उसके बाद जेपी नड़्डा के घर जाते हैं, मिटिंग स्टार्ट हो जाती ही, तो क्या कवायक शुरू हो गई है, जो ये मौका था, उसमें मिश्रा जी हैं, BJP की पक्ष रखने के लिए, संजे दिवेदी जी हैं, शिफ सेना से हमाई साथ हैं, शन्तोष पैड़ुकर, NCP की तरफ से हमाई साते हैं, साती साथ शियाम रावत जी, NCP से हमसे जुड़ेंगे, हमाई सात एके अिमिश्रा जी भी है, परिटिकल अनालिस् पर पास हम चलेंगे संजे दिवेदी जी के पास संजे जी अब तो बिल्कुल खुला खेल है जब दिवेन फणनवी साब आ गए दिली अमिश्या साब से मुलाकात हो गई साथ में महेश जेट मलानी भी है यानि कानूनी दाव पेज क्या हो सकता है वो भी को साथ ने एक वरिश्वकिल चल रहे है और अब अध्यर्ष क्या पहुँच गए तो बहुत जादा दिन है नहीं अब तो बीजेपी फ्रेंट फुट पे मैं एक रहा जी बता से ल हगा ऑफ से और भादा है नहीं होता है माराश में मद्ध्य प्रडेश में हमे सीपाद इलागे सरकार बनानी जल बर्वद का बरोत दे dost लिए हैu सब्सक्राइब को तोड़ना है तो तूठर मिजार्टी के अवस्ता क्यों आवस्ता पढ़ेगा भी बशाथे मां को चुक्कि अगर यह सब्सक्राइब कानूनी दाव पेज बिल्कुल क्लियर है और उसके बाद नड़ा जी तो अब तो ग्रीन सिगनल है आगे बढ़िये साब लड़ू के ओडर दीजे बिल्कुल सही बात है जो कि ग्रीन सिगनल है लेकिन मैं एक चीज़ जरूर इसपस्ट करना चाहूंगा आपके चैनल के माध्यम से जहां तक बात है जो कि यह सरकार जब फाउंडेशन हुई थी जब इस सरकार की महागारी सरकार की इसका भाविश बिधायक की जो एक संख्या है इतना ऑशंतोस ये बिल्कुल दिखाता है जो कि एक विधायक कितने जन्ता का जन प्रतमीदी होता है और बिल्कुल जन्ता में जो ऑसंतोस की भावना थी ये आज बिल्कुल उजदागर हो गई है今 इसमेर बीश में रोगूंगा आपको मेरा वोट परता है बिखुर सही बात है जो कि Ras तक रहेगा टलवार से तलवार तक रहेगी यह दिखाता है यह दिखाता है यह दिखाता है अब प्रवक्ता वो छोड़िये यह दिए प्रवक्ता है यह दिखाता है यह दिखाता है यह दिखाता है यह दो आश्ची क्यों दे जारें दीजारें क्याना होगी है हमारे मामें के सिंदेजी भागी हुए हमने अपनी किपी शीकर्ट है अपनी कारवाई कर दिया हमारा कि आगर इनके बस रहे हैं यह पे समझते क्या यह जब तक तू थर में जाटियां पही तोड़ेंगे माईय अवस्ट ने पूड़ सकते हैं तो एक सीधा सीधा सवाल पूछा है वो कहने साब सुप्रिंग कोड़ जब विधायक आपके पास है संख्या के पास है आप गवर्नर के पास जाते हैं कहते साब स्पीकर आईए फ्लोर आप दा हाउस क्यों नहीं गए आप एक चीज तो इस पस्ट और यहां पर करना चाहूंगा यो कि यह जो कह रहे हैं सुप्रीम कोड क्यों गए सुप्रीम कोड हम नहीं गए एकनाथ सिंदे साहब गए और यह पार्टी का आप प्रांदरूनी मामला था इसलिए आप इस चीज को बिलकुल समझने की कोशिस करिए यह सुप्रीम कोड जाने वाले हम नहीं थे सुप्रीम कोड जाने वाले हम नहीं थे एकनाथ सिंदे साहब थे आप बार बार गोन को धंकी दे रहे हैं देखिए देश में आजकता कि किस्टिती आप तो में पैदा कर रखी है मैं एक चीजा आपको पता देता हूं एक मेट बड़ी खबर आ रही है इस वक्ति बड़ी खबर आपको बता दे महराश्ट को लेकर बीजेपी एक्टिव मोट में आ चुकी है बड़ी खबर आपको बता रहे हैं उद्धाव और पवार की बातचीत मुंबई से मिशेट और दिली से संजे सीदे संजे कर रूक करते हैं संजे मुलाकात कहा तक हुई सरकार की बात कहा तक पहुची संजे देखे अभी अभी दिव्यंद्रफर्णवीस या से जेपी नट्डा के निकले हैं लगबक आधे Humi Akira के बीच में इसके पहले दिव्यंद्रफर्णवीस न दिल्या करके केंजी गरामंत्री अमीशा से मिटींग की ती अमिचा और देवेंद्र फर्णन्विस के बीच लगबग एक गंटे से ज़्यादा लगबग चर्चा हुई है इसी मुद्धे पर चर्चा हुई कि आकिर बाराज फिदाज सुबा में किस तरह के रंडिती अपनाएगी बीजेपी क्योंकि बीजेपी संजे अभी कहा है अभी देवेंद्र फर्णन्विस कहा पर है किस से मिलने जा रहे हैं वापसी की फ्लाइट कप की है मुंबाई की और प्लान क्या है बीजेपी का बता ही संजे देखे देवेंद्र फण्डो इसको चार्टर प्लेन से आए और यहां से जेपी नड्डा के गर से निकल के मिलके निकल के गए और हमारे हमारे जो सुत्र बता रहे हैं वो यह बता रहे हैं कि इस समय उनकी मिटिंग हरी सालवे से होनी है क्योंकि कानूनी मुद्दों पर मुंबई में भी क्योंकि सरकार तो मुंबई में बनी है पावार साब की फोन पर बात्चीत हुई है सुप्रिया सुले ने काया हम तो साथ खड़े हुए सोनिया गानी ने कैपनेट मिटिंग से पहले उद्दों ठाकरे से फोन पर बात किये वहां क्या हल चले तो साथ काते हैं सुझाय गांदी ये तॉलो की बड़ी बात हुई है और बात के पात बहुत बड़ा पैसला भी महाराश के हो सकता है या आगी आज की महाराश की क्योंकि अब उद्दों अगरे साबच मे आ गया है क्योंकि पास संख्या पल लही है और इसलिए वो इसलिए पर आपको पता ही है कि दो बाश्टीफा देने जा रहे थे जिस दिन वो यूटूब के जड़ी है लोगों से बुज़ित किया तो उसके बाद उन्मर बदा रहा रहा है दिन निकलता जा रहा है वैसे विसे विसे उच्छाना के लिए मुस्वत खड़ी होती जा रही है उद् आपको बदें के बाद स्टीफाद दे सकते हैं इसे ऐसे बड़ी खबर आपको बता रहें हैं उद्दा ठाकरे स्टीफा दे सकते हैं है मुखमंत्री पर चैप संजय आपके पास वाओंगा UPraw natural का है ऐधे सिंदे मिलेगा दिवेंद सरकार का गठन कब होगा संजे लगता यही है कि अगले दो से तीन की दिन काफी इंपोर्टन होंगे अगले 48 से बहुततर घंटों में महाराश की राजनिती की सब्सारी सच्चा ही सामने आ जाएगी कहा यही जा रहा है कि राज्यपाल अब कभी भी विदान सबाब बुला सकत हैं क्योंकि वहाँ पर ट्रस्ट वोट की मांग मंसे उटा सकती है जो राज्ट ठाकरे की पार्टी है जो कहा जा रहा है कि शीवसेना का जो बागी गुटे वो मंसे में शामिल हो सकता है या मंसे में विले कर सकता है तो वहाँ ही से मांग उठेगी ट्रस्ट वोट की ठाकरे सरकार के पास नंबर नहीं है जमिन खिसक चुकी पूरी तरह से उद्धव ठाकरे की सरकार यानि की कभी भी गिर सकती है जिस दिन भी ट्रस्ट वोट होगा यही माना जा रहा है ठीक है और इसी पास एक पास सीधे अब शेक के पास चलेंगे अब शेक का यह जो घटना अब बात बनने वाली रही है इसलिए उनका एक बहुत इमोसल आज बयान भी सामने इस्टेट्मेंट सामने आया के लिए कि आप आईए और यहां पर हमांके सामने बात करते हैं वह उन्होंने एक मन बना लिया है कि वह कांग्रेस एक तरफ तो राजनीच चल लिए एक तरफ फ्लोर आफ दा हाउस है एक तरफ कोट है जो मर्जर है एंटी डिफेक्शन कानून है महराष्ट वाले केस में खास तौर से शिफसेना वाले केस में जहां लगबग 40 विदायक बहाटी में वो कहां स्टेंड करता है कौशिक जी देखे देखे यह जो है ना इनका जो केस है वह बेसिकली पेरा टू ए टू वार्टू वन में आता है कि यह इन्होंने अपने एट और कंडेक्श से सुप्रिम कोट जो कहता है कि आपने कि जो वॉलेंटरी वॉलेंटरी गिवन पाकेस है सुच्छा से आप अपनी मेंबर्शिप छोड़ते हैं तो कर सकते हैं आप अपनी क्रत से कर सकते हैं